नमस्कार दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का ये है अनकाडमी की ये है अनकाडमी की लाइफ क्लास जिसके अंदर आप यहाँ पर मेरे साथ है और पेंटिंग्स को हम कर रहे हैं और यहाँ पर दोस्तों शुरुआत करते हैं जैसा कि आप जानते हैं इस वीडियो के अंदर हम already आधी पेंटिंग्स को कवर कर चुके हैं और अब यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर हम आज जितनी भी बची हुई हमारी पेंटिंग्स हैं सब को कंपलीट कर लेंगे last class के अंदर हमने आधी paintings जो है almost cover कर ली है क्योंकि फिर ये वीडियो बहुत जादा लंबी हो जाती तो better है इसको दो पार्ट में कर ले ताकि आप भी इसको अच्छे से समझ पाए ठीक है चलिए तो यहाँ पर अगर शुरुवात करें सेशन की जैसा कि आप जानते हैं already paintings जो है question के अंदर पूछी जाती रही है और ये prelims के बात है mains के अंदर भी आपको paintings देखने को मिलेंगी और paintings पर mains में जब भी question आएगा तो यहाँ पर ये classes आपको mains में भी मदद करेंगी ठीक है तो session की शुरुवात करते हैं दोस्तों सभी दोस्तों को good evening यहाँ पर अगर बात करें जो भी दोस्त जो भी दोस्त अगर यहाँ पर comprehensive batch के अंदर enroll नहीं करना चाते हैं तो यहाँ पर उनके लिए एक special foundation batch launch किया गया है जिसके अंदर आपको NCRTs पढ़ाई जाएंगी जिसके अंदर आपको NCRTs पढ़ाई जाएंगी और आपके foundation strong करने पर यहाँ पर focus रहेगा छटी से 12 तक की NCRTs यहाँ पर cover करवाई जाएंगी और यह एक affordable price range में रखा गया course है जिसके अंदर सभी subjects की छटी से 12 तक की सारी NCRTs यहाँ पर cover करवाई जाएंगी और आप इसमें देख सकते हैं मेरे साथ अगर आपको history पढ़नी है history अगर आपको पढ़नी है तो आप इस course के अंदर enroll कर सकते हैं और strictly exam point of view से चीजों को cover किया जाता है पेपर में जो जो पूछा जाएगा उन चीजों को anticipate करके हम यहाँ पर पढ़ने की कोशिश करते हैं तो session की शुरुआत हो चुकी है और इस course को यहाँ पर आप देख सकते हैं affordable price range में रखा गया है ताकि सभी यहाँ पर चाहे खास्त और पर जो college going students होते हैं वो इसको afford कर पाएं code आपको लगाना होगा SMK live अगर आप इस course के अंदर enroll करना चाहते हैं बाकी जो teachers हैं आपको polity, geography, economy इन subjects की भी तैयारी यहाँ पर करवाएंगी तो इस course को आप देख सकते हैं उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर 50% discount चल रहा है और 6 महीने का आपको course extra मिलता है अगर आप comprehensive batches के अंदर enroll करते हैं यहाँ पर सभी top educators आपको बढ़ाते हैं one-on-one mentorship मिलती है even test series का access आपको देखने को मिलता है code आपको लगाना होगा SMK live अगर आप comprehensive batches में enroll करना चाहते हैं साथ में यहाँ पर आप देख सकते हैं यह bilingual का course है यह English medium का comprehensive batch है सभी में आपको code वही रहेगा हमारा SMK live और आप discounted price पर 50% off में enroll कर सकते हैं इसके अलावा 25 फरवरी को याद रखेंगे Unacademy Civil Services Championship test होने वाला है यानि कि यहाँ पर आप इस combat में participate कर सकते हैं अपनी knowledge तो test आप करेंगे ही साथ में आप यहाँ पर कई सारे prices जीच सकते हैं जैसे laptop जीच सकते हैं इसके अलावा gift vouchers जीच सकते हैं साथ में 90% scholarship आप जीच सकते हैं और test series तक भी आप जीच सकते हैं तो इसके अंदर आप अपनी knowledge भी चेक कर सकते हैं और prices भी जीच सकते हैं सुबा 11 बजे और फिर शाम को 5 बजे दिन में 2 बार यह होगी 25 फरवरी को इसमें enroll करने के लिए कोज लगाना होगा SMK लाइव उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जैसा कि आप जानते हैं 2024 का exam pass है और test series बहुत ज़ादा जरूरी होती है exam के लिए तो test series launch हो चुकी है All India test series जिसके अंदर आपको total 24 test देखने को मिलते हैं आपको full length test भी मिलेंगे GSK और CSAT के भी full length test देखने को मिलते हैं सिर्फ 2499 में test series में आप enroll कर सकते हैं code लगाना होगा SMK live सबसे ज़ादा affordable test series आपको अगर देखने को मिलेगी तो यह test series जो है All India level की सबसे ज़ादा affordable test series है code लगाना होगा SMK live इसमें enroll करने के लिए दोस्तों यहाँ पर अगर paintings की बात करें हम already prehistoric rock paintings को cover कर चुके हैं जिसमें हमने देखा था कि जो prehistoric इंसान थे यानि कि जो natural गुफाओं में रहते थे जैसे कि भीम बेटका की गुफाओं में यहाँ पर किस तरह से paintings जो हैं हमें उस जमाने की painting देखने को मिलती है और यह हमने देखा था कि इंसान ने painting कब से बनानी शुरू कर दी थी इंसान ने stone age से ही painting बनानी शुरू कर दी थी खास दोर पर कब से अपर paleolithic जमाने से अपर paleolithic जमाने से ही इंसान ने paintings बनानी की शुरुआत कर दी थी इसके बाद हमने देखा फिर mesolithic जमाने में भी इंसान ने paintings बनाई, उसके बाद चैलको लिथिक फेज, जो कि हडपा सभिता के साथ साथ चल रहा था उस जमानी की paintings भी हमें recover हुई है, तो ये paintings जो थी बड़ी simple थी, जैसे इंसान को इस तरह से दिखाया गया है, घोडों पर गुफाओं के अंदर, और जादा तर किस mineral का इस्तमाल होता था, ओक्रे कलर का, ठीक है ओक्रे mineral, ओक्रे mineral क्या होता है ये iron और उसके oxide से बनने वाला, जैने कि iron और oxygen से बनने वाला जो mineral होता है, उसके different colors के जो shade होते हैं, red color, yellow color, depend करता है कि उसके अंदर, पानी की मात्रा कितनी है कि oxygen की मात्रा कितनी है, उससे color, जो है mineral का change होता है इस color का, इस्तमाल करके जादा तर ये paintings गुफाओं में बनाए गई है pre-historic man के द्वारा ठीक है, अब ये दिवारों पर बनाए गई painting थी, एक और, आपको दिवारों पे बनी हुई painting यहाँ पर देखने को मिलती है, जो कि specifically हम जिनको mural painting कहते हैं और ये mural paintings भी गुफाओं में ही, गुफाओं की दिवारों पर आपको मिलेगी, और साथ में मंदिरों की दिवारों में भी आपको देखने को मिलती है तो एक और टाइप की paintings है, moral paintings लेकिन ये जो moral cave paintings हम पढ़ते हैं ये काफी जादा advanced form की paintings है जैसे कि यहाँ पर prehistoric paintings जो थी ये भी दिवारों पर ही हो रही थी लेकिन इसके अंदर sticks, circles, lines इस तरह के paintings से बड़ी simple तरीके से आकरतियां बनाई गई थी लेकिन अगर बात करें moral cave paintings की अब यहाँ पर आपको proper paintings दिखेंगी आपको चहरा दिखेगा, scenes दिखेंगे बने हुए चहरों में expression दिखेंगे, इस तरह की paintings दिखेंगी और ये दिवार पर की जाने वाली ही paintings है ठीक है, तो moral painting का मतलब होता है दिवार पर की जाने वाली paintings आप इनको भी moral paintings कह सकते है जो prehistoric paintings है क्योंकि moral paintings को बनाने के कई طریقे होते है ठीक है, कई तरीकों से moral paintings बनाई जाती है, उन्में से एक technique होती है, जिसको कहते है fresco technique fresco technique एक technique होती है, जिसके दुआरा दिवारों पर paintings बनाई जाती है कई techniques में से एक technique है fresco technique इसके अंदर इस्तमाल होता है सबसे पहला जो step होता है वो होता है cow dung ठीक है और rice husk यानि कि चावल का जो भूसा बचता है चावल का जो भूसा बचता है इनको mix करके पेस्ट बनाते है और पहले दिवार पर उसका लेप लगाते है second step होता है lime plaster lime plaster wax lime plaster का लेप यहाँ पर लगाया जाता है wax lime plaster का यानि कि चूने का जो लेप होता है घीला उसको लगाया जाता है तीसरा step होता है pigments यानि कि color apply किया जाता है और ऐसे में ये जो वैक लाइम प्लास्टर है ये कलर्स को एब्सॉर्ब कर लेता है और काफी लंबे समय तक इसलिए आप देखेंगे अजंता की गुफाओं की जो पेंटिंग है आज से पंदरा सो साल पहले हुई थी वो अभी भी प्रिजर्वड आपको देखने को मिलती है ये फ्रेसको टेकनिक दिवारों पर की जाने वाली पेंटिंग में कई पेंटिंग में से एक टेकनिक है ठीक अजंता की गुफाओं में अजंता की गुफाओं में 220 से लगभग 600 AD तक आपको बनती हुई नज़र आएंगी और सबसे ज़्यादा पेंटिंग आपको गुपता काल में बनती हुई नज़र आएंगी अजंता की गुफाओं के अंदर और यहाँ पर हमने देखा था कि मिलती है और काफी ज़ादा advance proper जैसे paintings होती है वैसी अजंता की गुफाओं में आपको paintings देखने को मिलती है इसके बाद अगर बात करें इससे पहले pre historic paintings में सबसे ज़ादा मात्रा में pre historic paintings आपको कौन सी गुफाओं मिलती है वो हमें मिलती है भीम बेटका की गुफाओं में अगर आपने मेरे साथ last class cover की है तो last class में आपने यहां पर हमने पढ़ा था कि सबसे पहले prehistoric paintings किस गुफां में हमें मिली थी ठीग है, ये तो भीम बेटका की जो गुफाओं है, इसमें सबसे मात्रा में सबसे जादा मातरा में prehistoric rock paintings मिलती है लेकिन prehistoric rock paintings आपको सबसे पहले किस गुफा में discover की गई थी वो मुझे comment box में बताएंगे ठीक है चली दोस्त यहाँ पर UPSC के अगर आपने तयारी शुरू की है ठीक है तो यहाँ पर regular class आप ले सकते हो और खास तोर पर 2024 की तयारी करने वाले दोस्तों के लिए और अगर 2024 की नहीं आप 2025-26 की भी तयारी कर रहे है तो आपके लिए बहुत अच्छा course यहाँ पर आने वाला है जो कि crash course की form में सभी educators अपने important subjects यहाँ पर पढ़ाएंगे तो जल्दी ही 4-5 दिनों में यहाँ पर इसी channel पर आपको crash course देखने को मिलेगा जिसके अंदर मैं आपको history के important topics कराऊँगा जो की exam perspective से बहुत जादा important होते हैं बाकी educators भी जैसे geography के, environment के, quality के crash course इस पर आने वाले हैं और कम से कम 75 से 90 दिन के अंदर जितने भी important topics हैं सब cover यहाँ पर करवाए जाएंगे तो आप यहाँ पर बिल्कुल देख सकते हैं, regular classes आप ले सकते हैं यहाँ पर हमने moral cave paintings पढ़ी उसके बाद हम पहुँचे miniature paintings पे moral cave paintings जो हैं दिवारों पर की जाती है प्रेसको technique एक खास प्रकार की technique है जिसके द्वारा moral cave painting की जाती है और moral cave painting आकरती में बड़ी होती है क्योंकि दिवार पे की जाती है जिसका best example आपको अजनता की गुफाओं में जो buddhist paintings है वो आपको देखने को मिलेगी इसके अलावा moral cave paintings आपको मंदिर की दिवारों पे मिलेंगी जैन paintings मिलेंगी उसके अलावा Hindu paintings मिलेंगी और buddhist paintings जो आपको अजनता में मिलती है वैसी ही paintings आपको मध्य प्रदेश की बाग गुफाओं में भी मिलती है तो कुछ examples थे इसके अलावा miniature paintings जो होती है miniature paintings वैसे तो size में छोटी ही होती है लेकिन size में छोटा होना miniature का मतलब size में छोटा होना यहां से शब्द miniature paintings को इसलिए नहीं कहते है क्योंकि size में छोटी है यह बात याद रखेंगे miniature painting इसलिए नहीं कहते है कि size में छोटी है इसको ये size में छोटी होती है ये बात सही है लेकिन size में छोटा होने की वज़े से miniature नहीं कहा जाता है miniature शब्द इसलिए आया है क्योंकि Latin भाषा का शब्द है एक minimum और इसका मतलब होता है red color का lead paint यानि कि lead जो mineral है उससे बना हुआ लाल रंग का color मिनियम कहते है और वहाँ से miniature painting निकल कर आई है ये शब्द miniature वहाँ से आया है ठीक है हाला कि साइज में छोटी होती है ये बात सही है जैसे कि आप इसको कैसे बनाते है आप इसको paper पर बनाते है ठीक है आप इसको कपड़े पर बनाते है या फिर आप इसको पत्ते पर बनाते हैं यानि कि basically जब शुरुवात में हुआ होगा शुरुवात हुई होगी तो palm leaves के उपर पत्तों पर ये paintings बनाए गई थे ठीक है कपड़े पर बनाए गई तो moral cave paintings जो होती है तो size में बड़ी होगी दिवारों पर बनती है और जो miniature paintings है जाहिर सी बात है छोटी paintings है यानि कि आप जो तस्वीरे देखते हैं portraits बनते हैं घरों में लगते हैं यह miniature painting का example है और miniature paintings जो है इनको हमने detail में पढ़ा था कई सारी paintings miniature paintings में हमने पढ़ी थी अगर आगे बढ़े हैं तो miniature paintings हमने देखा था कि कितने तरह की miniature paintings होती हैं और उसको हमने study किया था जैसे for example अगर आप यहाँ पर देखेंगे यह रही miniature paintings इसके अंदर हमने देखा था सबसे पहले भारत के अंदर indigenously already पहले से miniature paintings भारत में बन रही थी कब पाल शासकों के जमाने में पाल सामराज जे 750 AD से लगभग 1150 AD तक चलता है भारत के अंदर तो यहाँ पर आपको शुरुवाती जो school है शुरुवाती जो paintings है भारत के अंदर miniature paintings वो आपको देखने को मिलेगी early miniatures के रूप में जिसके अंदर भारत में इंडिजिनसली miniature paintings बनाई जा रही थी तो paper में कभी आपसे ये बोल दे कि miniature paintings जो है वो भारत के अंदर Islamic सामराज जबाए तब बनने लगी तो वो statement गलत हो जाएगी कभी आपसे बोल दे कि जो miniature paintings है ये European या फिर Persian टच है भारत की paintings में उससे पहले miniature paintings नहीं बनती थी तो वो statement भी गलत हो जाएगी भारत के अंदर indigenously miniature paintings बन रही थी ठीक है आप देख सकते हैं पाला स्कूल के जमाने में theme क्या होगी क्योंकि पाला शासक बुद्धिस्ट शासक हुआ करते थे तो जाहिर सी बात है painting की theme क्या होगी painting की theme होगी buddhism और क्योंकि पाला सामराजे कहा मिलेगा आपको बेंगॉल के शेत्र में 750 AD के बाद तो बेंगॉल के शेत्र में पाला सामराजे मिलेगा बुद्धिस शासक हैं कौन सा बुद्धिस्ट होगा बेंगॉल के अंदर बुद्धिज्म जो बंगॉल में फेमस होता था वो होता था वजरियान बुद्धिज्म तो वजरियान बुद्धिज्म से जुड़ी हुई पाला शाशकों के जमानी की आपको पेंटिंग जो मिलती है miniature painting का भारत के अंदर एक example देखने को मिलता है उसके अलावा अपभरंश paintings आपको देखने को मिलती है जिसके अंदर आपको jainism और vashnovism दोनों theme पर आधारित paintings आपको देखने को मिलती है ये भी miniature paintings ही है तो भारत के अंदर already miniature paintings थी अपभरंश painting की अगर कुछ खास बात आपको याद है last class में जो हमने पड़ी थी वो मुझे बताएंगे क्योंकि paper में इस तरह से ही चीजे पूछता है ठीक है खेर चलिए अगर आपको याद नहीं है तो बता देता हूँ painting देखते ही आपको समझ आ जाना चाहिए ये कौन सी painting है जैसे for example ये painting देखते ही आपको समझ आ जाना चाहिए इसके feature क्या है ये एक miniature painting है पहली बात दूसरी बात इस painting में पूरी painting plane है बीच में एक central figure है पूरी painting plane है बीच में एक central figure है ऐसी painting कौन सी होती है तो पाला सामराज्ये के जमाने में जो पाला painting जो बनती थी यहाँ पर ठीक है जो इस जमाने में यहाँ पर पाला स्कूल की जो painting बनती थी वो आपको देखने को मिलेंगी वो इस तरह की होती है पूरी painting खाली है बीच में एक central figure होती है और ये किस तरह की theme है religious theme है religious theme है और कौन से धर्म से जुड़ी हुई है buddhism से और जाहिर सी बात है अब हम पहचान चुके है पाला सामराज्य की पाला स्कूल की painting है तो जाहिर सी बात है वजरियान buddhism से जुड़ी हुई painting होगी तो इस तरह से आप painting को देखके उसके feature आपको समझने है और इससे आपको चीजें याद रखने में आसानी भी होगी अब अगर बात करें आगे चलके इन paintings को देखते हैं ये paintings देखते ही आपको समझ आ जानी चाहिए ये कौन सी paintings है इससे क्या होगा आपको features के recte नहीं मारने पड़ेंगे अपने आप चीजें आपको याद रहेंगी जैसे for example इस painting को देखते ही हमें ये देखना होगा इस painting के अंदर पहली बात theme क्या है कहता है अगर हम theme देखेंगे painting की theme जो है religious है religious theme है religious मतलब आप देखते हैं कि देवी देवताओं को यहाँ पर दिखाया गया है और ऐसी कोई painting होती है जिनमें देवी देवताओं को दिखाया गया है यकीन मान के चलिए जादतर चांचेज़ है वो Indian paintings होगी क्योंकि भारत के अंदर जो theme रही है paintings की जादतर उनमें देवी देवताओं के उपर paintings बनाई गई है चलिए अब यहाँ पर आपको theme दिखती है religious theme है समझ गए यहाँ पर अगर आप image देखेंगे subject जो है जिनको बनाया गया है उनका side pose आपको दिखाया गया है सिर्फ side pose यहाँ पर भी side pose आपको दिखेगा यहाँ पर भी side pose दिखेगा जादतर आपको side pose देखने को मिलता है तो जादतर आपको subjects के side pose दिखेंगे दूसरा bulged eyes आखे जो हैं मोटी मोटी बनाई गई है मोटी मोटी आखे इस तरह से मतलब natural चीज़े ऐसी नहीं होती है natural face ऐसा नहीं होता है लेकिन मोटी मोटी आखे बनाई गई है जो कि थोड़ी unnatural आपको दिखती है इसके अलावा अगर आप यहाँ पर देखेंगे अगर आप यहाँ पर जानवरों को देखेंगे तो यहाँ पर जो जानवर बनाई गए है जैसे हाती है गाय है यहाँ पर चीता बनाई गए है यह कैसे बनाई गए है यह ऐसे बनाई गए है जैसे खिलोने होते है ठीक है तो यह अप भरंश school of painting है अप भरंश का मतलब ही यही होता है कि normal rule follow नहीं किया जा रहा है अप भरंश भाशाएं कैसी होती है जिनमें grammatical जो rules है उनको follow नहीं किया जाता है खास परकार के grammar को follow नहीं किया जाता है तो यहाँ पर भियाकर देखेंगे तो जो natural features होते हैं उसे हट कर ये painting में थोड़े आपको देखने को मिलेंगे तो अपब्रंच यानि की खास परकार के rule follow नहीं किये जा रहे हैं painting को मनाते हुए तो अपब्रंच school of paintings आपको देखने को मिलती है जिसमें खिलोने जैसी आखे बनाई जाती है जानवर और पशुबक्षी बनाई जात अपब्रंच school उसके बाद हमने देखा था decan style में painting बनी थी जिसमें angular face आपको शासकों का देखने को मिलेगा इसके बाद फिर दिल्ली सल्तनत के जमाने में भारत में क्योंकि Islamic सामराज्यों की शुरुआत हो जाती है अब painting के अंदर Persian element जो है वो add हो जाएगा ठीक है एक ची भारत के अंदर Persian भाषा भी प्रचलिजट हुई भारत के अंदर चीजों में Persian element आने लगे architecture के अंदर paintings के अंदर ये Persian element क्यों है क्यों क्योंकि यहां पर question दिमाग में आना चाहिए कि भारत के अंदर जो सामराज्य बना दिल्ली सल्तनत के जमाने में भारत में जो सामराज्य बना इसका जो origin था इसका origin तो Turkish था यानि कि जो शासक थे शासकों का अगर आप origin देखेंगे तो Turkish tribe से संबंद वो रखते थे ठीक है जैसे कुतुबदिन एबक एक Turkish slave हुआ करते थे उसके अलावा यहां पर बात करें कहता है दिल्ली सल्तनत के जो शासक थे वो उनका origin Turkish था लेकिन दिल्ली सल्तनत के जमाने में हम देखते हैं कि Persian भाषा को काफी परचार परसार हुआ भारत के अंदर ठीक है Persian भाषा का उसके तरकिश थे लेकिन चीज़े Persian परशियन मतलब Iranian Iranian origin की तो लोग तो Turkish थे लेकिन culture भारत के अंदर Persian क्यों आया यह चीज़ यह सवाल आपके मन में आना चाहिए तो यहां पर एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ इसका जवाब जो चुपा ही है interesting fact है जो आपको बता होना चाहि उसके अलावा इरान के शेतर में जब सामराज्य बने जैसे इरान के शेतर में सामराज्य था एक समानिद एंपायर तो इन एंपायर्स के अंदर Turkish origin के लोग भी आए इन्होंने भी जॉब ली इन्होंने भी नौक्रिया करी इसके अलावर जो Arabian Peninsula में Arabian empires थे वहां पर भी Turkish लोगों ने जॉब्स वगएरा ली और ये जो Turkish लोग थे जब ये Islamic empires के अंदर जॉब्स वगएरा कर रहे थे तरकिश लोग आपको इस समय दो तरह के मिलेंगे एक जो की Islamic सामराज्य जिन्होंने इसलाम को अपना लिया था और दूसले non Islamic tribes आपको मिलेंगी तो तरकिश जो लोग थे वो non Islamic tribal लोग भी थे और कुछ tribal लोगों ने वहाँ पर इसलाम भी को बूल लिया था और अलग-अलग Islamic सामराज्यों में जॉब कर रहे थे ऐसे ही समानिद empire जो था यहाँ पर एक Turkish origin के शासट अलिप्तिगिन इन्होंने गजनवीद empire की स्थापना की गजनवीद empire की स्थापना की और उसी तरह से Arabian जो सामराज्यों हुआ करते थे उसके अंदर भी Turkish origin के जो लोग गए जिन्होंने जॉब की उसके अलावा इसलाम को कबूला यह लोग बहुत powerful positions पर गए governors बने, military generals बने और autonomous सामराज्यों बनाने लगे धीरे धीरे यह हुआ कि जो Turkish लोग थे जो tribal लोग हुआ करते थे किसी जमाने में उन्होंने इसलाम को कबूला वो इसलामाइज हुए और Iranian empire जहां पर था समानिद empire यह Iranian empire था इसकी जगा पर बाद में अलिप्तिगिन ने गजनविद empire की स्थापना कर दी लेकिन जितने भी ये Turkish origin के लोग आए जिनोंने Persian empires को हटा कर यहां पर Turkish origin के सामराज्यों की स्थापना की तो यहां पर इन्होंने Iranian culture को छोड़ा नहीं बलकि Iranian culture को proudly आगे बढ़ाया और जो Iranian culture था उसको आगे carry on करा और इससे यहां पर एक चीज़ हुई इरान के शेत्र में Turkish origin के लोगों ने सामराज्यों स्थापित करे तो यहां पर हुआ यह कि Turkish origin के जो लोग थे वो Islamized तो हुए ही हुए लेकिन उसने Persian culture को disown नहीं करा Persian culture को खत्म नहीं करा उन्होंने Persian culture पर बलकि उसको proudly आगे बढ़ाया इसलिए आप देखेंगे कि दिल्ली सल्तनत में बल्बन से पहले अगर आप देखेंगे तो अगर आप दिल्ली सल्तनत को देखेंगे तो दिल्ली सल्तनत में नवरोज की भी नवरोज मनाय जाता था जो कि पर्शियन जो कि बल्बन के जमाने में मनाय जाता था जो कि पर्श अरिजन के जो लोग थे ये इसलामाइज तो हुए ही हुए साथ में ये लोग पर्शियनाइज भी हुए यानि कि पर्शियन कल्चर को भी इन्होंने अपनाया और फिर इसी वज़े से भारत के अंदर जबाते हैं तो अपने साथ इसलाम भी लाते हैं और अपने साथ भारत में पर्शियन कल्चर भी लाते हैं ठीक है चलिए पर्शियन कल्चर भी लाते हैं बिल्कुल दोस्त यहाँ पर regular classes चलेंगी और सभी subjects की यहाँ पर classes चलेंगी जैसे अभी यहाँ पर एक series चल रही है इसके अंदर specific topic को deal करते हैं वहाँ पर हम sequence में चीजों को cover करेंगी चलेंगी तो दिल्ली सल्तनत के जमाने में भारत के अंदर paintings आई और Persian element paintings में add हुआ अब एक चीज आपको बदलती हुई देखने को मिलेगी कि paintings की theme में बदलाव आएगा भारत के अंदर जो paintings जादातर बनती थी पहले से उसमें जादातर religious theme होती थी अगर Hindu धर्म से जुड़ी हुई painting बन रही है तो उसके अंदर देवी देवता मिलेंगे Buddhist paintings बन रही है तो उसमें बहुत धर्म से जुड़ी हुई अधारिट painting मिलेगी लेकिन अब जब इसलाम भारत के अंदर एंक्री लेगा तो paintings की theme बदलेगी ठीक है paintings की theme में बदलाव आएगे natural चीजों पर focus किया जाएगा flora fauna, jiv jantu, paid podों को दिखाना इस पर focus जाएगा ठीक है सको का कारवा जा रहा है ठीक है, उसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते है नीमत नामा ये painting है जो की एक recipe के book जो है उसके उपर आधारित painting है यानि की किताबों में paintings add की गई उसके बाद फिर यहाँ पर सबसे important paintings जो आपको देखने को मिलती है फिर मुगल जमाने की painting और मुगल जमाने की जमाने में miniature paintings में एक खास बदलाव आता है वो बदलाव क्या होता है सबसे पहले तो आपको देखने को मिलेगा जो theme है अब clear cut define हो जाती है themes जो है वो clear cut define themes हो जाती है जैसे की शासकों के portrait आपको बनते हुए नज़र आएंगे दिल्ली सल्तनत के जमाने में theme में बदलाव आया लेकिन शासकों की photo आपने वहाँ पर नहीं देखी होगी ठीक है लेकिन मुगल सामराज्य में portrait बनने लगी दर्बार कैसे चल रहा है दर्बार की painting आने लगी यानि की court paintings उसके अलावा शिकार करते हुए दर्बार चलाते हुए शिकार करते हुए war, fighting scenes उसके ओपर paintings बनने लगी तो यहाँ पर clear cut theme आपको define होती हुए नज़र आएंगी कि कोई religious theme नहीं है शासकों पर focus किया गया दर्बार पर focus किया गया युद्ध कैसे हो रहा है इन सब चीजों पर focus किया गया और सबसे बड़ा जो बदलाव आया मुगल सामराज्य के जमाने में वो यह हुआ कि painting जो की एक popular art हुआ करती थी जो की लोगों के द्वारा चलाई जाने वाली एक कला थी वो अब शासकों के द्वारा चलाई जाने वाली कला हो गई यानि कि अब वो एक court art बन गई paintings को अगर आप देखेंगे paintings का इतिहास कैसे रहा है अगर कोई त्योहार आ रहा है तो लोग घर में painting बनाते थे religious paintings भी बन रही है तो अपनी individual capacity में artist लोग painting बना रहे है religious festival है या वैसे भी festival है तो paintings बना रहे है भगवान की depiction कर रहे है तो paintings बना रहे है ऐसा नहीं है कि painting बनाने कि उनको salary मिल रही है regular ऐसा नहीं था लेकिन मुगल सामराज्य के जमाने में ये बड़ा बड़ा बड़ाव देखने को मिलता है और अब यहाँ पर systematic तरीके से painters hire किये जाते है painters hire किये जाते है और उनको job के तोर पर रखा जाता है जिनका काम यह होता है कि वो अलग-अलग परकार की paintings बनाएंगे जैसे मुगल सामराज्य की जमाने में अलग-अलग परकार से translators को hire किया गया calligrapers को hire किया गया translators जो किताबों का अनुबाद करते थे calligrapers जो हाथ से किताबों को लिखते थे पहले printing नहीं होती थी painters hire किये गये ताकि किताबों के अंदर चित्र जोड़े जाएं जिसे महाभारत की book अगर translate की जा रही है तो उसके अंदर चित्र जोड़े जाएं तो इसलिए painters को salary पर hire किया गया और यहाँ पर तस्वीर खाना अक्बर ने establish किया तस्वीर खाना तो proper पर अब सामराज्य जॉब दे रहा है पैसे दे रहा है पेंटिंग करने के ठीक है यह चीज़ आपको एक बड़ा बदलाव देखने को मिलता है वरना पहले इंडिविज्विज्व capacity में यह चीज़े हो रही थी ठीक है और जैसे त्योहारों के तरीके से cultural और tradition के पार्ट के रूप में यह चीज़े हो रही थी religion के पार्ट के रूप में यह चीज़े हो रही थी लेकिन अब यहाँ पर proper salary पे लोग रखे गए इसलिए आप देखेंगे क्योंकि अकबर के जमाने में मुगल दरबार के अंदर कई सारे इस परकार के जो talent वाले काम होते थे उनको salary पर रखा जाता था तो ऐसे में अलग-अलग सामराज्यों के भी जो artist लोग होते थे वो अकबर के दरबार में आना चाहते थे मुगल दरबार में आकर job लेना चाहते थे और क्योंकि इस काम के लिए पैसे मिल रहे थे, time मिल रहा था तो ये काम, यानि की मुगल सामराज्यों के जमाने में miniature paintings थी, इसके अंदर अलग-अलग परकार के development देखने को मिलती है ठीक है, अलग-अलग परकार की paintings बनती हुई नजर आती है, जैसे अकबर के जमाने में आपको simple paintings इस तरह से दिखेंगी, portrait बनेंगे, coat के scenes देखने को मिलेंगे, फिर जहांगीर के जमाने में एक और बदलाव होता है जहां पर paintings अपनी peak पर पहुँचती है, और यहां पर portraits पर और ज़्यादा focus कर दिया जाता है और portraits, यहाँ पर सिर्फ इंसानों के नहीं, बलकि जानवरों के भी portraits बनाए जाते हैं, जैसे आप देख सकते हैं zebra की painting famous है, इधर से एक बकरे की, इधर से टर्की यानि की मुर्गा जैसा जो bird होता है उसकी painting आपको देखने को मिलेगी जहांगीर के जमाने में paintings में एक और जो बड़ा बदला होता है वो यह, कि paintings को बहुत जादा बहुत जादा खुपसूरती से सजाय गया जैसे खास तोर पर borders को और इससे पहले borders पर focus नहीं किया गया था जहांगीर के जमाने में naturalism पर focus किया गया है naturalism पर मतलब painting जितनी जादा actual में जैसे चीज होती है वैसी nature में वैसी दिखे उस पर जादा focus किया गया तो ये अलग-अलग themes में बदलाव आपको देखने को मिलते हैं क्योंकि चीजों को paintings को develop किया जा रहा था, patronize किया जा रहा ता, talent को बढ़ावा दिया जा रहा था, फिर शाजहां के जमाने में एक और खास परकार की painting हमें देखने को मिलती है, जिसके अंदर आपको European touch देखने को मिलता है, paintings के अंदर miniature paintings में European touch आपको देखने को मिलता है, आप colors को भी देखेंगे, तो आपको European touch के color देखने को मिलेंगे, साथ में जिस तरह से European paintings में, आस्मान में angels को दिखाया जाता है, उसी तरह से यहाँ पर भी आपको बादल में, आस्मान में angels को दिखाया गया है, साथ में यहाँ पर इन paintings के अंदर artificial elements जोड़े गए शाजहा के जमाने में paintings में artificial elements जोड़े गए, और यह artificial elements क्या मिलेंगे, पहली बाद जो उपर से heaven जो दिखाया गया है, यही artificial element है, दूसरा यहाँ पर आप देखिए, कि शासक को धरती पर खड़े हुए दिखाया है, कि पूरी धरती पर शासक खड़े हैं, यह भी artificial element है उसके अलावा शासक के पीछे एक hollow यहाँ पर दिखाया गया है hollow मतलब जैसे कोई divine light होती है जैसे शासक कोई दिव्य पुरुष है कोई दिव्य इंसान है, ऐसे करके यहाँ पर depict किया गया, तो यह artificial elements ही आपको देखने को मिलते हैं, तो यह artificial elements शाजहा के जमाने में देखने को मिलते हैं European touch शाजहा के जमाने में देखने को मिलता है, उसके अलावा painting में एक stillness आपको दिखेगी stillness मतलब painting के अंदर एक वो vibrancy नहीं है, एक आपको painting में सिर्फ central figure राजा दिख रहे हैं, और उन्हीं पर focus है ऐसा नहीं है, कि दर्बार की activity दिख रही है, और शिकार हो रहा है एक mahal जो आपको दिखेगा एक still और monotonous mahal आपको देखने को मिलता है शाजहा की paintings में तो अब इन तरीकों से चीज़ों को याद रखेंगे हो सकता है, paper के अंदर आपसे mains में question पूछ ले, कि भाई evolution बताईए, miniature paintings का भारत के अंदर, ठीक है तो आपको फिर पाला सामराज्य होते हुए, दिल्ली सल्तनत होते हुए मुगल सामराज्य को discuss करते हुए आप आगे बढ़ते चले जाएंगे, आप इस तरह से paintings का बता सकते हैं, और modern जमाने की जो paintings थी, उनको भी यहाँ पर देखेंगे तो वो भी इसमें add कर लेंगे, ठीक है तो इस तरह से आप एक overall question बना कर आपसे दे सकता है, तो आपको paintings reached at their climax and discuss the transition of painting from popular art to court art, या फिर सीधा simple कह देगा कि during mughal times the paintings developed from a popular art to a court art, discuss, बस इतना आपसे बोल देगा, और फिर आप समझ जाएंगे कि आपको क्या discuss करना है, क्योंकि आपको इस तरह से चीज़ों को लेकर चलना है, ऐसे पढ़ना है, ठीक है, चलिए, तो हर एक painting का feature याद रखेंगे, औरंग जेब के जमाने में ज़्यादा development हुई नहीं, क्योंकि औरंग जेब जो थे, वो religious, intolerant policies का इस्तमाल करते थे, और उन्होंने ज़्यादा तर जो artistic चीज़े थी, वो band अपने सामराज्य में कर दी थी, ठीक है, चलिए, अब यहाँ पर miniature painting में, मुगल सामराज्य तक की हम paintings को कर चुके हैं, अगली जो हमारी category है, वो है regional schools, ठीक है, regional school की शेत्रिय लेवल पर paintings कैसे develop हो रही थी, भारत के ही अंदर, ठीक है, तो यहाँ पर अगर बात करें, regional school में, सबसे पहले देखते हैं, राजस्थानी school of paintings, ठीक है, राजस्थान के अंदर paintings paintings कैसे develop हो, तो राजस्थान की paintings जो है, कई बार ये कह दिया जाता है, कि राजस्थान की paintings है, राजस्थान स्कूल of paintings, इसको राजपूथ school of paintings भी कह दिया जाता है, ठीक है, आप समझ सकते हैं, क्योंकि जो paintings थी, धीरे-धीरे उनका focus कहा shift हो गया, सामराज्यों की तरफ जो राजा महराजा थे, वो paintings को patronize करने लगे, बढ़ाने लगे और भारत के अंदर, राजस्थान के अंदर इसके अलावा बाकी, शेतर में भी आपको देखने को मिलेगा, राजपूत शासक कॉलरी जी इन्होंने painting को patronize किया, और साथ में मुगल paintings जो थी, जिस तरह से मुगल paintings में theme होती थी, दरबार को दिखाना, उस तरह की theme यहाँ पर दर्शाय जाने लगी, लेकिन इसके अलावा, यह भी कहा जाता है कि जो राजस्थान के स्कूल के अंदर जो paintings हैं, भले ही वो बलकि उससे पहले से indigenously paintings यहाँ पर भी बन रही थी, ठीक है, तो यहाँ पर दोनों तर्क दिये जाते हैं, अब इसके अंदर सबसे पहला जो painting का school आता है, वो है मेवाड school of painting, ठीक है, मेवाड एक वो सामराज्य था, एक वो रियास्त थी, जिसको, जिसने आखरी तक surrender नहीं किया था, अकबर के जमाने में आप जानते हैं, अकबर ने राजपूत policy का इस्तमाल किया था, और without any hostility, या फिर major hostility, without any major hostility, पूरे राजस्तान के जो राजपूत आना मिलेंगे, वो आखरी तक ना तो उन्होंने हाथ में लाए, ना ही उन्होंने surrender करा, finally 1576 में battle of हल्दी घाटी में उनका युद्ध हुआ, और फिर यहाँ पर तब आपको देखने को मिलता है, control में आता है मेवाड, और यहाँ पर सबसे ज़्यादा लंबे समय तक संगर्श करने वाला मेवाड यह रहता है, तो मेवाड school of painting यहाँ पर हम देखते हैं, और यहाँ पर अगर बात करें, मेवाड school of painting के अंदर important जो painter मिलेंगे वो है साहिब दीन, ठीक है, तो पेपर में याद रखेंगे, fact पूछ लेगा आप से, ठीक है, साहिब दीन इन में से कौन से school of painting से जुड़े हुए हैं, तो मेवाड school of painting से जुड़े हुए हैं साहिब दीन, इनके द्वारा कई मेवाडी paintings मनाई गई, जिसकी theme अगर आप देखेंगे तो क्या मिलेगी, रसिक पिय, रामायन और भगवत पुरान, तो कुल मिलाकर अगर आप देखेंगे, तो मेवाड school of painting के अंदर आपको religious themes यहाँ पर देखने को मिलती हैं, उसके अलावा अगर बात करें, कहता है, unique point ज यहाँ पर अगर बात करें, मेवाड school of painting में, आपको religious themes भी मिलेंगी, जो कि साहिब दिन के द्वारा ज्यादतर बनाए गई, ठीक है, साहिब दिन के द्वारा, उसके अलावा आपको यहाँ पर court paintings भी मिलेंगी, जिनको तमाशा paintings कहा गया, रियाद रखेंगे paper में, तमाशा paintings के ने कहा गया, इस चीज़ को याद रखेंगे, मेवाड school में, जो court paintings बनती थी, तमाशा paintings कही गई, उसके अलावा, आपको यहाँ पर, साहिब दिन जो है, इनके द्वारा religious theme पर आधारिज paintings भी देखने को मिलती है, यह आप देख सकते हैं, मेवाड school of painting की, जो कि religious theme पर ब जो जाएंगे, चार options में से अगर दो, मेवाड और मारवाड है, तो specifically याद रखेंगे, साहिब दिन जो है, वो मेवाड school of painting से आपको जुड़े हुए important painters दिखते हैं, इसके अलावा, आप यहाँ पर court painting, यानि कि तमाशा painting देख सकते हैं, तमाशा painting क्या है, तमाशा painting है, द देखने को मिलेगा, दो characters और उनके love story के आधार पर painting मिलेगी, सावंत सिंग और बनी ठनी, इनके आधार पर आपको painting, दो characters के आधार पर painting बनती नजर आईगी, famous painter जो थे, वो है, किशनगड स्कूल के निहाल चंद, तो याद रखेंगे, निहाल चंद किशनगड स्कूल के famous painter है, उसके अलावा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, कि यह painting आप देख सकते हैं, painting की अगर आप खासियत देखेंगे, पहली बात side pose यहाँ पर दिखाये गया है, दूसरी तरह से, अगर आखों को और नाख को देखेंगे, चिन को देखेंगे, तो काफी जादा pointed and sharp features द आपको religious theme भी देखने को मिलेगी, राधा कृष्ण थीम पर भी paintings देखने को मिलती है, तो किशनगर स्कूल को अगर आप देखेंगे, तो यहाँ पर कुछ points याद रखने है, कि बनी ठनी जो painting है, बनी ठनी, ठीक है, निहाल जो राजय सावंत सिंग थे, इनकी wife को बनी ठनी क रहा जाता था, ठीक है, तो बनी ठनी कि जो painting है, वो आपको किशनगर स्कूल में मिलेगी, उसके अलावा, pointed chins, ठीक है, pointed eyes, यह सारी चीज़े आपको इसी painting में देखेगी, तीसरी चीज़ यहाँ पर आपको religious theme पर भी आधारित paintings देखेगी, religious theme पर भी आधारित paintings आपको दे forward, कि कहता है कि बनी ठनी paintings, कौन से school of painting से आपको आती हुई मिलती है, इस बात को बताईए, और direct question है था, बहुत simple था, जो सिर्फ पढ़के गया होगा, एक बार भी reading दी होगी, एक या दो बार, वो इस question को आराम से answer कर सकता है, बनी ठनी painting, किशनगर school of painting से सम्मन्द रखती ह यहाँ पर याद रखेंगे, निहाल चंद, इनके famous painter है, पेपर में बार-बार यही नहीं पूछेगा कि character क्या था, कभी-कभी paper painter का नाम भी आपसे पूछ लेगा, ठीक है, तो इसलिए एक दो extra information याद रखेंगे, अगला जो school है, वो है, बूंदी school, राजस्तान का, और यह school भी कहा जाता है, ठीक है, आप इसको हदोडी, हदोटी, जैसे आप याद रखना जाएं, आप इसको रख सकते हैं, तो हदोटी school जो है, बूंदी और कोटा का जो combine school है, इसको कहा जाता है, और यहाँ पर जो शासक थे, बूंदी और कोटा के, यह भगवान कृश्न के भक् paintings आपको देखने को मिलेगी, जैसे कि आपको और साथ में, अलग-अलग रंगों में आस्मान को दिखाये गया है, अलग-अलग colors में दिखाये गया है, साथ में, कुछ-कुछ paintings में, आपको आस्मान में red ribbon उड़ता हुआ नजार आता है, जैसे red ribbon दर्शाय गया है, आस्मान म की पेंटिंग्स भगवान कृष्ण की पेंटिंग्स आपको देखने को मिलती है और कई बार पेंटिंग्स में रेड रिबन भी उड़ता हुआ नजर आता है ये जो यूनिक फीचर है कुछ ये जरूर याद रखेंगे जैसे पॉइंटिक चिंज किशनगर की स्कूल में थी ठीक है पॉइंटिक चिंज पॉइंटिंट आईज उसी तरह से रेड डिबन आपको कहा मिलता है बूंदी कोटा स्कूल के अंदर इसके अलावा और साथ में एक यूनिक नाम जो है इसको भी याद रखेंगे हडोडी जो नाम है इसको याद रखेंगे ये बूंदी स्कूल को यहाँ पर कहा जाता है बूंदी और कोटा को कमभाइंग दी इसके अलावा एक और स्कूल है राजस्तान का जो है अंबेर जैपूर स्कूल की कहा तो यहाँ पर फिर से आपको एक और इंपॉर्टन्ट फैक्ट मिलता है जो की यूनिकली आपको याद रखने की जरुरत ह और यहाँ पर, अगर बात करें, कहता है कि यहाँ पर धुंदार स्कूल की अगर पेंटिंग्स के earliest ऐक्जम्पल्स की बात करें, तो राजस्तान के विराठ चेंदर, वॉल पेंटिंग्स भी आपको नजर आती है. राजस्तान के बैराट में वाल पेंटिंग नजर आती है एक important fact बैराट से जुड़ा हुआ आपको बताता हूँ अगर आपको नहीं पता तो सर्च करिए ठीक यह मेरा question है एक बड़े ही famous शासक का inscription है उसे कहा जाता है भबरू बैराट इंस्क्रिप्शन भबरू बैराट इंस्क्रिप्शन बताएंगे कौन से शासक से जुड़ा हुआ है भारत के एक बहुत बड़े महान शासक है जिनसे जुड़ा हुआ है भबरू बैराट इंस्क्रिप्शन चलिए बताएंगे comment box में इसका जवाब मुझे देगे ठीक है चले और अगर नहीं पता तो सर्च करके बता देंगे कोई ऐसी समस्या नहीं है ठीक है हमारा मोटिव है कि चीजों को बस सीखा जाए और ये जो स्कूल है ठीक है इस समय ये अपनी पीक पर पहुंचता है सवाई प्रताफ सिंग जो शासक थे इनके समय के इनके कारेका कि धुंदार स्कूल किसे कहते हैं दूसरा सूरत खाना कौन से स्कूल के उनदर बनवाय गया था ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए ठीक है तो यहाँ पर सूरत खाना बनवाय गया था अमबेड जैपर स्कूल के अंदर ये आप देख सकते हैं पौक्रेट आप सवाई प इसके अंदर आपको जोधपूर भी मिलेगा, विकानेर भी मिलेगा, जैसलमेर भी, आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है, और यहाँ पर यह जो रीजन्स हैं, यह जो सामराजी रियासत हैं, इनके भी मुगल दरबारों से लिंक आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है लेकिन 28 century के बाद यहाँ पर राजपूत elements आपको predominantly paintings में नजर आते हैं और इस जमाने में आपको मान सिंग देखने को मिलेंगे 18483 तक और कई सारी paintings इन्होंने commission करी जिसमें आपको शिव पुराण नाठ चरितर यानि कि कुल मिलाकर religious theme पर आपको यहाँ पर देखने को मिलती है और जाहिर सी बात है कि मुगल paintings का influence रहेगा तो अब आपको जादा तर painting सभी religious theme पर मिलेंगी और court art ठीक है तो राज़स्तान के जितने भी राजपूत states है इन्होंने जब paintings को patronize करा तो यहाँ पर आपको religious theme भी मिलती है और साथ में आपको दरबार पर जो जिस तरह से चीज़े चल रही है वो भी paintings आपको देखने को मिलती है तो आप देख सकते हैं मारवार स्कूल के अंदर court painting आपको देखने को मिलती है जैसे मुगल दरबार के अंदर देखने को मिलती है तो आप कह सकते हैं ये सारे जो influence है paintings के अंदर ये influence मुगल जमाने की जो theme change हुई उसके influence है क्योंकि इससे पहले भारत में अगर आप देखेंगे इंडिजिनसली जितनी paintings होती थी उसके अंदर religious themes होती थी शासक और शासकों की activities को नहीं दर्शाय जाता था मुगल paintings में चीश शुरू ही बाद में राजिस्थान के जो राजपूर states से उन्होंने भी इस theme को अपने अंदर incorporate किया अब इस table को आप pause करकर चीजों को note कर सकते हैं और जितनी भी paintings हमने पड़ी हैं अभी यहाँ पर राजपूर states की और मुगल paintings इनमें आपको common differences इस table के थुरू बताया गया है जैसे अगर बात करें किस type की painting है राजपूर style की paintings जो बात करें शुरुआत में moral paintings में मिलेगी जैसे हमने बात करी बैराट के अंदर राज़स्थान में moral paintings के सबूत मिलते हैं लेकिन बात में miniature painting राज़स्थान में बनने लगी और मुगल style painting जो थी यह Persian elements से बनी हुई Persian elements इसमें मिलेंगे और यह miniature painting मिलेगी जो की मुगल painting style की paintings में तो यहाँ पर शासक और शासक की जो activities है उसको दिखाये गया जैसे battle करना शिकार करना, coat के अंदर दर्बार के अंदर सुनवाई करना यह सारी चीज़े उसके अलावा symbols आपको हिंदू symbols यहाँ पर देखने को मिलेंगे जैसे कमल का fool, ठीक है, मोर और हंस, यह सारी चीज़े देखने को मिलती है बत्तक वोगरा, लेकिन यहाँ पर अगर बात करें, मुगल paintings के अंदर तो focus आपको मिलेगा इंसानों के उपपर पेड़ पौदों के उपपर, जानवरों के उपपर इस तरह से आपको focus देखने को मिलता है जैसे कि अगर आप देखें, यहाँ पर तो natural चीज़ों पर focus आपको जहांगीर के जमाने में सबसे जादा होता हुआ भी नजर आता है बिल्कुल दोस्तों, यहाँ पर विश्णू सिंग, बिल्कुल यह सही है बिल्कुल राजा अशोका के inscription आपको भबरू बराट inscription में देखने को मिलते हैं, ठीक है? चलिए गुड इवनिंग दोस्तों सभी दोस्तों को उसके अलावा time period अगर देखें, तो राजपूत जो paintings है, यह आपको 17th to 18th century में majorly developed होती नजर आती है लेकिन मुगल paintings आपको 16th यानि कि थोड़ा सा पहले developed होनी शुरू हो जाती है राजपूत paintings से, ठीक है? चलिए अब यहाँ पर जो हमारी अगली category है, regional schools की राजस्तान के school हमने बढ़ लिए अब अगली जो category है वो है पहाड़ी style of paintings ठीक है? तो राजस्तान में कितने तरह के school से, वो आपने यहाँ पर देख लिए हैं, अब यहाँ पर पहाड़ी style of paintings को देखेंगे, यानि कि पहाड़ी region के अंदर paintings कैसे develop हो रही थी, ठीक है? और यह sub-Himalian states यानि कि हिमालिया, जो है हिमालिय परवश्रंकला है, उसके आसपास जो सामराज्य थे, उन से जुड़ी हुई उन सामराज्यों में जिस तरह से painting develop हुई, उसको यहाँ पर देखेंगे ठीक है? चलिए अगर यहाँ पर बात करें ये कई schools, कई smaller kingdoms आपको मिलेंगे और इनके दोरान painting develop हुई इनको पहाड़ी painting हम combine करके कह देते हैं, यानगी पहाड़ी region में basically दो groups आपको मिलेंगे दो categories मिलेंगी एक northern region में जो develop हुई उनको कहा गया जम्मू और डोगरा school painting जो शैली painting की develop हुई, northern पहाड़ी इलाकों में, उसे कहा गया जम्मू और दोगरा school कहा गया, ठीक है और theme आपको paintings की क्या दिखेंगी जादतर आपको paintings की theme religious theme मिलेंगी, mythological देखने को मिलेंगी, और आप देखेंगे जादतर भगवान कृष्णी की paintings ही आपको यहाँ पर पहाड़ी school में भी नजर आती है कहते हैं कि greatest painters जो हैं, पहाड़ी style painters जो आपको मिलेंगे, वो है नैनसुख और मनाकू, ठीक है तो यह जो छोटे-छोटे facts हैं, इनको याद रखेंगे paper में आपसे हो सकता है इस तरह से भी question मना ले, कह देगा कि नैनसुख and मनाकू, यहाँ पर किसी particular school of painting के painters है ठीक है, और यह जो school of painting है इसमें एक sub school आपको बशोली school देखने को मिलेगा ठीक है, और कह देगा साथ में कि यह जो school है बशोली school है, और extra information कह देगा religious theme है, बताइए इन में से कौन से school की paintings आपको देखने को मिलती है, दो चार feature बता देगा और पूछेगा कौन से school से यहाँ पर जुड़ी हुई painting है, किसकी हम बात कर रहे हैं जैसे मान लीजिए, वो आपसे पूछ लेगा किशनगड की painting के बारे में, बिना किशनगड नाम लिए बोल देगा, कि यहाँ पर pointed यह आपको देखने को मिलेगा, 17th century के अंदर develop होता है, पहाड़ी स्कूल के अंदर 17th century का मतलब 1600 से 1699 के जमाने में ठीक है, तो 1600 और 1699 के जमाने में यहाँ पर school develop होता है और इसे पहाड़ी स्कूल का early phase कहते है ठीक है, तो बशोली जो है पहाड़ी painting का यह शुरुवाती दिनों का school है ठीक है, बाद में कांगडा school develop होता है ठीक है, तो बशोली पहले develop हुआ बाद में कांगडा school develop होता है ठीक है, कांगडा शैली बाद में develop होती है अब अगर इन paintings को अगर आप यहाँ पर देखेंगे ठीक है, अगर इन paintings को यहाँ पर देखेंगे इन paintings में आपको bulged eyes दिखेंगी यानि कि मोटी-मोटी bulged आखे दिखेंगी उसके अलावा इनका जो unique feature है वो यह कि यहाँ पर जो hairline है यानि कि जो आप कह सकते हैं forehead है forehead को ज़ादा बड़ा दिखाया जाता है और hairline काफी पीछे से शुरू की जाती है तो यह पीछे से hairline आपको देखने को मिलेगी receding hairline यह बशोली स्कूल का एक unique feature आपको देखने को मिलेगा और ज़ादतर religious theme पर ही आधारित आपको paintings देखने को मिलेगी इनका जो main feature है वो है receding hairline और big eyes ठीक है तो जहाँ पर भी आपको इस तरह की feature देखने को मिलेंगे आप समझ जाएंगे पहाडी स्कूल से जड़ा हुआ है और बशोली स्कूल वो आपको जादतर हो सकता है देखने को मिलत रहा है ठीक है चलिए उसके अलावा यहाँ पर कहता है कि शुरुआत में यहाँ पर मुगल techniques of painting जो है clothing का इस्तमाल हुआ लेकिन बाद में अपने unique feature आपको देखने को मिलता है और इनके famous जो शासक हैं जिन्होंने patronize करा develop किया इस painting को राजा कृपाल सिंग और theme जो आपको देखने को मिलेगी common themes फिर से religious themes जिसे भानु दत्त की रासमंजरी पर आधारित paintings मिलेगी गीता गोविंदा जोकी किसने जैदेव ने लिखी है और रामायन पर आधारित paintings आपको देखने को मिलेगी उसके अलावा बशोली स्कूल के जो famous painter है बशोली स्कूल के famous painter है देवी दास ठीक है चलिए तो अब ये जो painting है इसको देखते ही आपके दिमाग में आ जाना चाहिए ये कौन से स्कूल की painting है ये बशोली स्कूल की painting है receding hairline है और मोटी मोटी आखे है ठीक है और Indian painting है तो जाहिर सी बात है जादा तर ये बात तो है कि religious theme तो होगी ही होगी ठीक है चलिए उसके बात कहता है कांगडा स्कूल जो है पहाड़ी स्कूल में अगला स्कूल है कहता है कि यहाँ पर ये बाद में develop हुआ पहाडों में जो school develop हुआ तो पहले बशोली develop हुआ बाद में कांगडा develop हुआ और ये कांगडा स्कूल आखिर कैसे develop हुआ कहता है कि मुगल सामराज्य जब decline हो रहा था तब मुगल सामराज्य में art and culture, painting पर उतना focus जब नहीं रहा artist लोग बेरोज़गार हो गए तो उनको मुगल सामराज्य छोड़ कर आस पडोस जितने भी artist है ये कांगडा region में जाने लगे और इससे कांगडा स्कूल develop होता है और कांगडा स्कूल जो है ये भी दो तरीके से develop होता है गुलेर कांगडा स्कूल के form में पहले गुलेर स्कूल develop होता है उसके बाद कांगडा स्कूल develop होता है ठीक है तो यहाँ पर गुलेर के बाद कांगडा डिवेलप होता है तो हम कह सकते हैं कि एक तो आपको बशोली स्कूल मिलेगा पहाडी पेंटिंग्स में जो की अर्ली स्कूल है बाद में आपको कांगडा मिलेगा और कांगडा को भी कांगडा याद नहीं रखेंगे तो पहले आपको बशोली मिलेगा उसके बाद गुलेर स्कूल डिवेलप होएगा और फिर लास्ट में कांगडा स्कूल डिवेलप होता हुआ आपको नजर आता है तो यहाँ पर याद रखेंगे पेपर में इस तरह से specifically statement wise भी question बना सकता है कहदेगा कि गुलेर जो है गुलेर स्कूल अफ पेंटिंग इन पहाड़ी स्टाइल वाज दा अरलियस्ट स्कूल अफ पेंटिंग इन पहाड़ी स्टाइल अफ पेंटिंग तो यहाँ पर याद रखेंगे गुलेर जो है यह डिवेलप होता है जब मुगल सामराजे पेंटिंग पर फोकस नहीं कर पा रहा था डिक्लाइनिंग मोड में था जो आर्टिस्ट लोग बेरोजगार हुए तो वो कांगड़ रीजन में माइगरेट करके गए और यहाँ से डिवेलप होता है most famous जो पेंटिंग है कांगड़ा स्कूल की वो है 12 महिने के जो seasons है और उसका इंसानों पर क्या emotions पर क्या अफ़ा है यह सारी चीज़े पेंटिंग के थूरू दर्शाने की कोशिश की जाती है तो seasons को पेंटिंग में दर्शाने की जो कोशिश की गई है वो आपको पहाड़ी स्कूल के अंदर कांगडा स्कूल के द्वारा दर्शाती हुए आपको नज़र यहाँ पर आएंगे ठीक है चले उसके अलावा कांगडा स्कूल से कई और स्कूल डिवेलप होते हैं यानि कि सब स्कूल डिवेलप होते हैं जिसे कुलू चमबा और मंडी यानि कि आप देख सकते हैं हिमाचर प्रदेश में कांगडा के जो स्कूल यानि कि कांगडा स्टाइल ओफ पेंटिंग्स था इससे और भी कई स्टाइल पेंटिंग्स के डिवेलप होते हैं कुलू, चमबा और मंडी तो याद रखेंगे इस चीज़ को पेपर में आपसे पूछ सकता है कि बशोली से डिवेलप हुए हैं या फिर कांगडा से डिवेलप हुए हैं बोल देगा कि कुलू, चमबा और मंडी ये बशोली स्कूल से डिवेलप हुए हैं या फिर कांगडा से डिवेलप हुए इस तरह से आपसे पूछ लेगा कांगडा स्कूल ओफ पेंटिंग्स को आप यहाँ पर देख सकते हैं रिलीजियस थीम है और जादा तर्मे सब में आपको भगवान कृष्णी की ही पेंटिंग्स बनती हुई नजर आएंगी ठीक है चलिए तो यह थी सारी हमारी कौन सी रिजिनल स्कूल ओफ पेंटिंग्स यह राजस्थान में कैसे डिवेलप हुआ पहाड़ी लाकों में कैसे डिवेलप हुआ यह हमने देखा एक मेडिवल जमाने की इंपॉर्टेंट पेंटिंग है जो की एक इंपॉर्टेंट थीम पर आधारित है वो है रागमाला पेंटिंग्स रागमाला पेंटिंग्स आखिर क्या होती है तो राग माला से शब्द का मतलब ही आप समझ गए है राग माला मतलब कि जो राग है उनका हार यह रही कि Garland of Ragaz राग मतलब गाना जब गाते हैं तो उसमें खास प्रकार के राग होते हैं उसी से जुड़ी हुई यह पेंटिंग है यानि कि जो राग है, म्यूजिकल जो राग है उनको यहाँ पर अलग तरीके से डिपिक्ट करने की कोशिश की जाती है उनको अलग तरीके से प्रदर्शित करने की कोशिश की जाती है कैसे यहाँ पर म्यूजिकल राग जो है उनको painting के थुरू दर्शाया जा रहा है जैसा कि आप जानते है भारत के अंदर जो राग है रागों को यह माना जाता है भारत के अंदर जो अलग-अलग राग है वो मौसम के हिसाब से गाय जाते हैं मौसम के हिसाब से ही नहीं बलकि एक दिन में अलग-अलग समय के حساب से गाया जाते हैं, जैसे अलग-अलग रागों के नाम आपने सुने होंगे, उनको depend करता है कि सुबा कौनसा गा रहे हैं, शाम को कौनसा गा रहे हैं, यानकि समय, मौसम और दिन के हिसाब से चीजों को गाया जाता है ठीक है? रागों को और यहाँ पर यह जो पेंटिंग है यह क्या करती है? हर राग को एक अलग कलर से दर्शाती है कभी-कभी जो कैरेक्टर्स हैं वो राग को दर्शाते हैं और कुछ देवी देवता भी, कुछ भगवान भी दिखाये जाते हैं के थुरू ये सारी चीज़े दर्शाय जाती है एक particular mood, hero, heroine color उसके थुरू अलग-अलग चरीके से रागों को दर्शाया जाता है और इन्हें कहते हैं रागमाला painting ठीक है रागमाला painting जो थी ये Indian school ही आपको देखने को मिलेगी और ये आपको 17th और 16th century में develop होती हुई नजर आएंगी और ये painting जो है combine करती है किस चीज़ों को ये poetry को, classical music को और art को, सब को combine करती है आपस के अंदर रागमाला painting ठीक है चलिए तो हर एक राग को अलग color से दिखाय जाता है, hero heroine की story से दिखाय जाता है, particular mood दिखाय जाता है, किसी देवी देवता यानि की God, Goddesses के थूँ अलग-अलग रागों को यहाँ पर दर्शाय जाता है जैसे आप देख सकते है, रागमाला पेंटिंग है यहाँ पर, रागमाला वसंत रागी नीपेंटिंग है वसंत रितु को दर्शाने वाली एक पेंटिंग है आप यहाँ पर देख सकते हैं अलग-अलग भगवानों के थूँ, colors के थूँ और मौसम के थूँ पेंटिंग को दर्शाय जाता है, कि किस राग में यह जो राग है, कौन से मौसम में गाय जाता है यह सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलती है अब जितने regional schools है miniature painting के, वो हम यहाँ पर एक table में उसको देख सकते हैं और आप compare कर सकते हैं अपनी आँखों के आगे, इस table को note कर लेंगे ठीक है, इस table को note कर लेंगे और सारी जो paintings हैं आपके सामने यहाँ पर है साथ में important जो theme है हर painting की, वो आपको मिलेगी जैसी मेवाड की theme क्या है रसिक प्रिया, रामयान, भगवत पुरान कुल्मिला के religious theme है feature क्या है, साहिब दिन यहाँ के important painter आपको मिलेंगे, और हडोडी स्कूल भी इसको कहा जाता है और आस्मान में ribbon उड़ता वा paintings में कई बार दिखाया जाता है, ठीक है उसके अलावा यहाँ पर भगवान कृष्ण की भक्ती से जड़ोवे शासक देखने को आपको मिलते हैं अंबेर जैपूर जो यह स्कूल है इसको धुंदार स्कूल भी कहा जाता है और यहाँ पर सवाई प्रताप सिंग जो शासक हैं इन्होंने patronize करा धुंदार स्कूल को यानि कि अंबेर जैपूर को सूरत खाना इनके द्वारा बनवाया गया था इसके लावा मारवार स्कूल को आप देख सकते हैं थीक है बशोली स्कूल अल्रेड़ी देख सकते हैं इसके लावा कांगडा स्कूल चलिए और रागमाला पेंटिंग हाला कि यह रीजिनल स्कूल नहीं एक रीजिनल स्कूल की पेंटिंग नहीं है एक separate painting है चले, रागमाला पेंटिंग एक regional school नहीं है, बलकि एक separate theme पर अधारित पेंटिंग है, जो कि medieval जमाने में शुरू होती है, जो कि musical राग को दर्शाती है, अलग-अलग seasons के हिसाब से, तो यहाँ पर miniature paintings में अब यहाँ पर एक topic जो बचा है, वो है miniature of south, ठीक है, तो miniature of south को अब य इसलिए अलग दिखेंगी, कि यहाँ पर gold का इस्तवाल, भारी भरकम तरीके से, यहाँ पर south इंडिया में देखने को मिलेगा, ठीक है, ठीक है, चलिए, अब अगर यहाँ पर बात करें, south इंडिया की paintings में, तो सबसे important चीज जो आपको देखने को मिलती है, सबसे पहली painting व अब आप कहेंगे, मराठा शासकों ने तमिल लाडू की painting को patronize किया, यह क्या बात हुई, तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए, अगर आप मराठा सामराज्य को देखेंगे, मराठा सामराज्य जब अपनी peak पर था, ठीक है, यह 1758 की photo है, map है, मराठा सामराज्य जब North से South तक बुरा फैला हुआ था, Almost एक Pan-India Empire, आपको देखने को मिलेगा, मराठा सामराज्य का influence बहुत ज़ादा, आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, और तंजावूर तक मराठा सामराज्य तमिल नाडू तक फैल चुका था, तो तंजावूर तमिल नाडू में है, और तक मराठा सामराज्य पहत बहुत चुका था, और इस दौरान यहाँ पर मराठा शासकों ने तंजोर पेंटिंग्स को patronize करा, बढ़ावा दिया, और यहाँ पर चीज़े आपको देखने को मिलती है, यूनीक फीचर क्या है तंजावूर पेंटिंग्स का, कि यहाँ पर पह तंजोर आपको इस तरह देखने को मिलेगा, सोने का इस्तमाल होता है, चमकदार कलर का इस्तमाल होता है, जैम स्टोंस, यानि कि जो पत्थर होते हैं, प्रेशिय स्टोंस होते हैं, उनका इस्तमाल होता है, ठीक है, और किसने patronize करा था, सरफोजी महराज, जो कि एक मराठा अगर आप यहाँ पर देखेंगे, तो यह है तंजोर पेंटिंग, आप देख सकते हैं, देखने में ही कितनी सोने से जादा लदी हुई और चमकदार पेंटिंग है, ठीक है, कितनी जादा चमकदार पेंटिंग है, अब इस पेंटिंग को देखते ही, आप समझ जाएंगे, ये तंजोर पेंटिंग है आज के बाद इस class के बाद अगर ये features आपको जब भी अगर आपको features ऐसे देखी याद करने से तो feature याद नहीं होगे feature याद करिए painting देखिए और उस painting में फिर feature identify करने की कोशिश करिए और फिर randomly किसी भी photo को आप उठा लिजिए आप किसी को बोल दीजिए मुझसे बूछ ले और फिर आप photos को identify करिए कि इसके क्या feature है ये कौन से school से जुड़ी हुई painting है इस तरह से आपको कम effort में paintings जो है interesting तरीके से याद होंगी तंजोर paintings जो है आप देख सकते हैं सरफोजी महराज ने इसको patronize करा brilliant colors यानि की चमकदार colors दिखेंगे सोने का इस्तिमाल होता है glass पर या फिर board बर की जाने वाली painting है कपड़े पर नहीं की जाती है ये खास बात इस painting की आपको देखने को मिलती है South की जो miniature paintings है उसमें से एक और famous painting है और famous paintings के अंदर आपको जो theme मिलेगी वो आपको religious theme मिलेगी यहाँ पर भी आपको religious theme मिलती है तंजोर painting में भी लेकिन यहाँ पर unique जो feature है इस painting का अगर आप देखेंगे तो जिस material से बनाई जाती है ये बनाई जाती है gaso paste से बनाई जाने वाली painting है क्या होता है gaso paste gaso paste जरसल zinc oxide का और Arabic gum यानि की गोंद का mixture होता है तो gaso paste क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए पेपर में आपसे कहेगा कि ये वो painting है जो कि gaso paste से बनाई जाती है भारत के south में बनाई जाती थी ठीक है उसके अलावा religious theme आपको देखने को मिलेगी उसके अलावा इस painting का एक unique feature ये है कि sides में side में भी लोग होंगे मतला painting के side में भी subjects होंगे लेकिन जो central figure होगी वो major figure होगी predominant figure होगी अगर पाला school को देखेंगे तो पाला school में भी कुछ ऐसी ही आपको तरीका दिखेगा painting मनाने का कि बीच में एक central figure दिखेगी लेकिन पाला school के अंदर side जो है वहाँ पर आपको कोई नहीं दिखेगा लेकिन मैसूर paintings के अंदर आपको central figure जो है वो dominant figure दिखेगी बाकी आसपास भी आपको paintings देखने को मिलेगी बाकी आसपास भी आपको subject देखने को मिलेंगे लोग देखने को मिलेंगे painting के अंदर तो आपने कई बार painting ऐसी देखी होगी जहाँ पर भगवान है Goddess है, देवी देवता है यहाँ पर दो भगवान है लेकिन बीच वाले भगवान को बड़ा करके दिखाया गया है यह जो तरीका है दिखाने का यह है मैसूर painting का तरीका और इसके अंदर gaso paste का इस्तमाल होता था zinc oxide और Arabic gum का यहाँ पर इस्तमाल होता है, ठीक है? चलीए, तो यहाँ पर कहता है one figure जो है, वो pre-dominates करती है यानि कि बीच की जो figure है वो आपको बाकी जो figure से छविया है उन पर हावी होती हुई नजर आएगी ठीक है? और यहाँ पर major जो theme होती है वो हिंदू देवी देवताओं की theme आपको देखने को मिलेगी तो अगर यहाँ पर बात करें prehistoric painting हो चुकी है mural cave paintings, अजंता की गुफाओं में बाग cave तो है, यह सारी painting हो चुकी है miniature painting हो चुकी है जिसके अंदर आपने regional schools भी कर लिया miniature of south भी कर लिया मुगल जमाने की miniature painting कर ली यह सारी चीजे कर ली modern paintings पर अब हम चलते हैं कि आखिर modern paintings यानि की मुगल सामराजे तक की paintings होगी और उस समय कौन-कौन से paintings थी अलग-अलग region में हो रही थी medieval जमाने में वो सब हम देख चुके हैं अब यहाँ पर देखते है modern Indian history जो है उसके जमाने में paintings आपको किस तरह से देखने को मिलेगी और फिर उसके बाद सबसे ज़ादा interesting जो है folk paintings इनको भी देखेंगे folk paintings को देखेंगे तो कहता है modern जमाने की और यह जो paintings है जब भी हम बोलते है modern जमाना या फिर modern history से जुड़ी भी paintings paintings तो हम हमारा यहां पर मकसद होता है उस समय को बताना जहां पर भारत के अंदर British लोगों का सामराज्य शुरू होता है या company सामराज्य शुरू होता है तो यहां पर अगर बात करें सबसे पहले paintings बनती है company paintings उनको कहा गया और यह colonial जमाने में develop हुई paintings है hybrid style से बनती है क्यों क्योंकि इसके अंदर आपको राजपूत, मुगल और बाकी Indian styles जो है European elements के साथ mix होते वे आपको नज़र आएंगे इस जमाने में ठीक है अब यहां पर अगर बात करें तो सबसे पहले यह paintings जो develop होती है इनको company painting इसलिए कहा गया क्योंकि यहां पर company ने British company जो है इनों ने painters को employ करा ठीक है और उनसे paintings बनवानी यहां पर शुरू की ठीक है अगर बात करें यह painter कौन थे जो Indian paintings बनाते थे इसी को British लोगों ने company British East India company जब भारत में आई तो British लोगों ने Indian painters को hire करा और उनी से paintings बनवानी शुरू करी तो यहां पर इसे कहा गया company paintings ठीक है company paintings और इसके अंदर basically use देखेने को मिलता है water colors का ठीक है water colors का company paintings के अंदर आपको use देखने को मिलता है और यह जो paintings थी जहर सी बात है उस region में आपको develop होती भी नज़र आएंगी जहाँ पर British company आपको मिलेगी Kolkata chain नहीं ठीक है दिल्ली पटना वारन इस region में आपको यह paintings देखने को मिलती है और यहाँ पर इन paintings की अगर बात करें focus क्या रहेगा जो flora and fauna वगरा है इसके उपर यानि की paid positive जीव जन्तु पर focus आपको देखने को मिलता है तो यह painting है company painting और इसके अंदर आप देख सकते है natural चीजों को दिखाएगा है religious themes आपको यहाँ पर नहीं मिलेंगी ठीक है कैसे normal चीज़े चल रही है यह सारी flora fauna और यह सारी रोजमरा की life इस तरह की चीज़े की painting आपको मिलेगी इसके बाद आपको मिलती है modern जमाने की bazaar painting bazaar painting जो है यह आपको proper European influence से जुड़ी हुई paintings आपको देखने को मिलती है और bazaar school of painting जो है इसके अंदर आपको Indian influence नहीं दिखता है बलकि Roman और Greek influence देखने को मिलता है और यह जो school है यह इस तरह की जो paintings बनी यह आपको Bengal और Bihar की region में देखने को मिलेगी और यह everyday bazaar की जो activities है Indian bazaar की जो activities है उसको दर्शाती है लेकिन इसके अंदर पूरा जो touch आपको मिलता है वो European touch आपको देखने को मिलता है Roman touch आपको देखने को मिलता है यहाँ पर आप देख सकते है कि यहाँ पर bazaar painting का यह एक आपके पास देखने को मिलती है हाला की यहाँ पर religious themes भी आपको इस painting में देखने को मिलती है यानिकि European influence के द्वारा आपको religious theme भी draw कीती भी नजर आती है बाजार painting को अगर आप देखेंगे देखने से ही साफ़ पता चल रहा है जिस तरह से चीजों को draw किया गया है इसके अंदर आपको जो colors है theme है ठीक है ये सारी चीजे इस तरह से दिखाए गई है जैसे European, Greek और Roman paintings जो होती थी वैसा ही कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिलता है इसके लावा modern जमाने में राजा रवी वर्मा के द्वारा जो कि उससे में एक important painter आपको देखने को मिलेंगे केरला से आते हैं ठीक है जिनको Raphael of East भी कहा जाता है राजा रवी वर्मा के द्वारा यहाँ पर paintings आपको देखने को मिलेगी modern जमाने के अंदर और राजा रवी वर्मा ने जो paintings बनाई उसके अंदर आपको western influence heavily देखने को मिलता है तो modern जमाने में अगर कोई famous भारती है जो कि European touch के हिसाब से painting बना रहा था तो आपको राजा रवी वर्मा यहाँ पर देखने को मिलेगी state of kerala से आते है rafail of east इनको कहा जाता है राजा रवी वर्मा की famous painting है lady in the moonlight ठीक है तो lady in the moonlight राजा रवी वर्मा की famous painting आपको देखने को मिलेगी ठीक है इसके अलावा यहाँ पर आपको मदर इंडिया की painting भी राजा रवी वर्मा के द्वारा बनाई हुई नजर आती है ठीक है इसके अलावा यहाँ पर अगर बात करें राजा रवी वर्मा के द्वारा और जो painting बनाई गई थी उसमें famous है कि जब सीता हरण होता है यहें वो paintings है जहाँ पर आपको European influence देखने को मिलता है European influence चाहे company paintings हो चाहे bazaar paintings यहाँ पिर राजा रवी वर्मा की paintings हो इस थीत पर एक और school developed हुआ इस जमाने में जो की reactionary school था reactionary मतलब colored जो की European जो touch आ रहा था painting में उसको कम करने या खत्म करने के उपर आधारित की स्कूल आपको देखने को मिलेगा आप कह सकते हैं कि स्वदेशी स्कूल या आपको देखने को मिलता है और बेंगॉल के अंदर ही डिवेलप होता है और यहाँ पर पेंटिंग 1940 के दौरान आपको बनती वी नज़र आएंगी और यहाँ पर बेंगॉल के अंदर पेंटिंग्स जो इस समय बनाई रियक्शनरी तरीके से या फिर European influence को कम या खत्म करने वाली पेंटिंग्स वो आपको देखने को मिलेंगी किनके दौरा अबनींदरनाथ टेगॉर इसमें आपको फेमस पेंटिंग्स आपको मिलेगी Arabian Night Series जो स्टोरी बुक है इसके अंदर उनके दौरा जो बनाई गई पेंटिंग्स थी ये ग्लोबल लेवल पर फेमस होती है इसके अलावा स्वदेशी वैल्यूज जो है ये इंकॉर्परेट करने की पेंटिंग्स में कोशिश करते हैं और वेस्टन स्टाइल को कम या खत्म करने की कोशिश यहाँ पर की जाती है पेंटिंग्स के अंदर जिसमें फेमस पेंटिंग है अबनींदरनाथ की द्वारा भारत माता की जो पेंटिंग है भारत माता का चित्र तो अबनींदरनाथ टेगोर ने अरेबियन नाइच सीरीज में भी पेंटिंग बनाई थी साथ में भारत माता की पेंटिंग जो है ये आपको दर्शाती है स्वदेशी तरीके से बनी हुई पेंटिंग्स यानि की European influence यहाँ पर कम करने की कोशिश की गई है पेंटिंग्स के अंदर तो याद रखेंगे अब नींदर नाथ टेगोर के द्वारा ही बनाई गई थी और कौन से तरह की थीम थी थीम क्या थी थीम थी यहाँ पर इंडियन values पर आधारित पेंटिंग्स बनानी है ना कि European touch यहाँ पर दिखाना है European touch को खत्म यहाँ पर या फिर कम करना है पेंटिंग्स के अंदर उसके अलावा एक और important painter आपको दिखते हैं नंदलाल बोस जो की इसी reactionary school से आते हैं और नंदलाल बोस वो व्यक्ती है जिन्होंने भारत के सम्विधान में भी paintings add की है तो भारत के सम्विधान में paintings add की जाएंगी किन के इसके द्वारा जोड़ी गई है इसके दावर रविंदर नाफ टैगोर ने भी इस जमाने में कई paintings मनाई जो कि इसी school के अंदर आएंगी कि हमें European influence को कम करना है और आप समझ भी सकते हैं कि 1940s का जमाना चल रहा है 1940s और उसके बाद का जो जमाना है यहाँ पर भारत में सतंतरता आंदोलन बहुत ज़ादा तेज हो चुका था और यहाँ पर भारत में जितनी भी European या अंग्रेज़ों से जुड़ी हुई जितनी चीज़े होंगी उसके परती लोगों में गुसा होगा क्योंकि आजादी यहाँ पर लेनी अब लोग जो थे बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे थे तो इसलिए स्वदेशी चीज़ों पर जादा फोकस आपको देखने को मिलेगा और पेंटिंग्स पर भी किया गया फोकस तो यह कोई एक अलग चीज नहीं है इसी कड़ी का हिस्सा इसी आंदोलन का हिस्सा यह चीज़ आपको देखने को मिलती है ठीक है चली उसके अलावा यहाँ पर यही पेंटिंग्स आपको देखने को मिलेंगी जिसके अंदर reactionary school में अब नींदर नाथ को याद रखेंगे और नंदलाल बोस को याद रखेंगे इसके अलावा modern जमाने की जो paintings है इसमें एक और paintings मिलेगी cubist style of paintings यह cubist style of paintings जो है European influence पर आधारित painting है यॉरोप में cubist movement जो चली थी उस पर आधारित paintings है इसके अंदर एक picture को अलग-अलग squares में इस तरह से shape में break कर दिया जाता है ठीक है objects जैसे अलग-अलग तरीके से तोड़ मरोड दिये जाते हैं इस तरह से उनको तोड़ा मरोड के वापस दुबारा जोड़ा गया हो और M.F. हुसेन आपको इसी school से आते हुए एक painter दिखेंगे cubist style of painting जिसमें objects को तोड़ मरोड के दुबारा दुबारा उनको assemble किया हो ऐसे दर्शाय जाता है इसके अलावा progressive artist group आपको देखने को मिलेगा जो की 1947 और उसके बाद develop होता ही school ठीक है और ये जो school है ये भी modern European school पर आधारित यानि कि European values पर आधारित European technique पर आधारित school आपको देखने को मिलेगा ठीक है और इस school के founder जो है वो Francis Newton Susa है लेकिन यहाँ पर आपको S.H. Raza जो है इसमें आपको एक member देखने को मिलेगे M.F. Hussain इस school से भी जुड़े हुए थे ठीक है और इनकी पहली जो exhibition लगी थी वो 1948 में आपको देखने को मिलेगी मुलक राज आनंद के द्वारा यहाँ पर इनको patronize किया गया था हलाकि आपको इतना याद रखने की जुड़त नहीं बस आप यतना याद रखिए कि painter जो है इनके नाम आप याद रख सकते हैं कि किस school से आप ये जुड़े हुए है S.H.Raza की painting आप यहाँ पर देख सकते हैं ठीक है यह रही अब यहाँ पर सबसे important जो paintings है उनको यहाँ पर हम देखने वाले हैं आपने कभी ना कभी ऐसी paintings अलग अलग जगाहों पर देखी होगी हो सकता है किसी exhibition में देखी हो किसी art gallery वगएरा में देखी हो या हो सकता है t-shirts वगएरा पर भी आपने इस तरह की design देखी हो कही ना कहीं आपने इस तरह की paintings देखी होंगी ठीक है और इन paintings को अब हम यहाँ पर देखने वाले हैं यह है folk paintings और यह काफी ज़ादा important आपको देखने को मिलेंगी यहाँ पर अब चीज़े है random ठीक है क्योंकि अब हम पढ़ेंगे folk paintings और अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग region में होने वाली paintings को देखेंगे जो कि अब आपके आगे randomly आएंगी ठीक है अब यहाँ पर कई सारी चीज़ें आपको याद रखनी पड़ेंगी यह थोड़ा सा मुश्किल पाथ है paintings का क्योंकि यहाँ पर एक particular theme के अंदर आप चीज़ों को नहीं पढ़ रहे है क्योंकि folk paintings है अलग-अलग region में अलग-अलग तरीके से vary आपको करती हुई नजर आएंगी ठीक है theme में काफी variation होगा चीज़े आपको इस तरह से देखने को मिलेंगी यह है folk paintings जब आप folk paintings यहाँ पर चीज़ों को सबको पढ़ लेंगे साथ में अभी उसके बाद जब आप इन paintings को देखेंगे यह जो दो slides है इनको देखकर आप पहचान जाएंगे कौन सी painting किस तरीके की painting है और किस painting का क्या नाम है यह आप समझ जाएंगे जब अब यहाँ से हम शुरू करते हैं कहता है पहली है मधुबनी paintings ठीक है मधुबनी paintings जो है इसको मिथिला paintings भी कहा जाता है और यह आपको जो उत्तर प्रदेश और बिहार का तराई region है जो की नेपाल के साथ लगता है उस area में आपको करती हुई नजर आती है ठीक है और यहाँ पर जो common theme आपको देखने को मिलती है वो religious theme देखने को मिलती है ठीक है तो religious theme आपको मिलेगी basically मधुबनी paintings के अंदर और यह draw की जाती थी जैसे अगर किसी बच्चे का जन्म हुआ है शादी है कोई festival है उस तरीके से इनको draw किया जाता था इस painting को और यह जो painting है दिवार पर की जाती है शुरुआत में चावल के paste से की जाती थी vegetable color से की जाती थी और जो नीचे base होता था वो गाय के गोबर का और मिटी का आपको देखने को मिलेगा base तयार किया जाता था उसके उपर painting की जाती थी लेकिन अब यह जो painting है अब यह कपड़े पर की जाती है कागस पर की जाती है और अब modern तरीकों से modern paint से की जाती है ठीक है लेकिन अब देखेंगे अब paper पर, cloth पर अलग अलग तरीकों से यह painting की जाती है लेकिन originally यह जो painting थी यह घर की दिवारों पर की जाती थी ठीक है और महिलाएं इसको paint करती थी गाय का गोबर का लेब लगा कि मिटी का इस तरीके से ठीक है और famous जो एक important common feature मिलेगा वो की double line borders आपको देखने को मिलेगी और यह जो painting है इनका origin माना जाता है कि रामायन के जमाने से इनका origin इन paintings का माना जाता है और जादा तर महिलाएं जो है इस painting को किया करती थी दोस्तों आगे बढ़ने से पहले फिर एक important जानकारी यहाँ पर देख लेते हैं जो भी दोस्त comprehensive batch के अंदर participate नहीं करना चाते हैं और चाते हैं कि पहले NCRTs पढ़कर अपनी foundation को strong कर लें तो उनके लिए एक separate batch launch किया गया है एक special course यहाँ पर launch किया गया है और ऐसे दोस्त यहाँ पर देख सकते हैं चटी से बारवी तक की NCRTs आप मेरे साथ बढ़ सकते हैं जिसके अंदर मेरे साथ आप history पढ़ेंगे और बहुत detail में चीज़ों को बढ़ते हैं एक एक चीज़ को समझ कर पढ़ते हैं UPSC की perspective से बढ़ते हैं examiner कैसे question बना सकता है कैसे फसा सकता है सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हैं सिर्फ 2999 जो की एक affordable price range है इसमें इस course को launch किया गया है ताकि सब लोग इस batch के अंदर enroll कर सके खासता और पर जो college में है दोस अगर वो चाते हैं अपनी foundation college में रहते रहते strong कर ले तो आपके लिए बहुत ज़ादा अच्छा ये course आपके लिए साबित हो सकता है ठीक है और almost सारी subject इसके अंदर cover हो जाते है जितनी NCRT's है 30 से 12 तक की अगर इस batch के अंदर enroll करना है तो code लगाएंगे SMK live बागी जो top educators हैं ये भी आपको geography, quality, economy बागी subject आपको यहाँ पर कराएंगे अब अगर आप यहाँ पर देखें 2007 के अंदर geographical indicator tag इस painting को मिल चुका है GI tag मिल चुका है और ये जो painting है मदूबनी painting आप यहाँ पर देख सकते हैं ठीक है शुरुआत में दिवार पर की जाती थी ट्रडिशनली लेकिन अब paper पर ये गत्ते पर इन सब चीजों पर की जाती है आपने सुना होगा शायद जो topper टीना डाबी है वो मदूबनी painting भी बनाती है ठीक है तो वहाँ पर अगर यहाँ नहीं सुना तो वहाँ पर आपने जरूर सुना होगा उनकी hobby मदूबनी painting मनाने है तो वो मदूबनी painting ये है जिसकी वो बात कर रही थी ठीक है अगली जो painting है folk painting ठीक है अगली जो folk painting है वो आप देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मदूबनी painting यहाँ पर कहाँ पर है यह रही यहाँ पर मदूबनी painting चलिए अगली अगर यहां पर पेंटिंग देखें तो वो आपको मिलती है पत्त चित्र ठीक है पत्त चित्र आपको देखने को मिलती है यह पत्त चित्र जो पेंटिंग है ट्रडिशनली ओडिशा में की जाती थी ठीक है और यह जो नाम यह आया है पत्त चित्र यह आया है कि जिस तरीके से की जाती थी कपडे पर की जाती थी और इसको कहा जाता था पत्टा कहा जाता था और कहता है कि कोई भी pencil और charcoal इसमें use नहीं होती बलकि यहाँ पर brush इस्तमाल होता है इस painting में outlines draw करने के लिए और उसके अलावा यहाँ पर कहता है की वही एक बार यहाँ पर fine lines बन जाती है उसके बाद यहाँ पर coating की जाती है lacquer की to give it glossy finish ठीक है? लैक या फिर जिसको लाक बोलते है लैक उसकी coating इस painting के उपर की जाती है जब एक बार painting तेयार हो जाती है तो याद रखेंगे कौन सी painting है जिसके उपर lacquer की layer चड़ाए जाती है वो है पक्टा चित्र कहाँ पर की जाती है? ओडिशा के अंदर की जाती है याद रखेंगे यह जितनी भी folk paintings पड़ रहे है इसके अंदर तीन चीज़े याद रखेंगे पहली बात location कहाँ पर painting की जाती है दूसरा painting की theme क्या है तीसरा painting का कोई important अगर feature है तो उसको याद रखेंगे इन तीन चीज़ों को identify करना है हर painting को पड़ते हुए तो यहाँ पर lac एक important feature है कि lac की coating यहाँ पर की जाती है तो यहाँ पर देखेंगे पट्टा चित्र में कहाँ पर की जाती है ओडिशा में की जाती है उसके अलावा theme क्या देखेंगे ओडिशा की जो भी चीज़ होगी जादतर आपको उसके अंदर भगवान जगनात से जुड़ी हुई theme आपको ज़रूर मिलेगी चाहे architecture हो चाहे painting हो तो यहाँ पर अगर बात करने जगनात एंज वैशनव theme पर आधारिट paintings आपको देखने को मिलती है उसके अलावा कहता है कि पट्टा चित्रा अगर पाम लीफ पर की जाए अगर पाम के पत्ते पर की जाए तो उसको बोला जाता है ताल पट्टा चित्र ताल पट्टा चित्र तो याद रखेंगे important features यह है पट्टा चित्र आप इसमें देख सकते हैं जैसे भगवान जगनात की आपने कभी मूर्ती देखे होंगी तो उसमें बड़ी बड़ी आँखे दिखाए जाती है भगवान की उसी तरह से यहाँ पर भी आप देख सकते हैं इसी तरह से आप यहाँ पर भगवानों को जिस तरह से दर्शाय गया है इसको देख कर आप समझ सकते हैं कि यह एक ओडिशा से जुड़ी हुई painting है और यहाँ पर पट्टा चित्र famous जो painting है वो यह शायद हो सकती है इस तरह से आप अंदाजा लगा सकते हैं तो पट्टा चित्र painting आपके सामने है इसको आप देख सकते हैं तीसरी जो painting है folk painting वो है पट्वा आर्ट यह बेंगॉल में location पता चल गी बेंगॉल में की गई और कई सालों से बताया जाता है कई हजार सालों से painting की जा रही है और यह जो painting सी यह इस तरीके से शुरू हुई कि यहाँ पर कहते है कि भई गाउं के अंदर tradition होता था कि painters क्या करते थे यहाँ पर मंगल कावे या फिर अच्छी अच्छी भगवानों की story सुनाय करते थे paintings के थू तो उस कला से उभर कर सामने आती है patua art ठीक है तो याद रखेंगे यह क्या है यह एक important feature इस painting का दर्शारा है location आपको यहाँ पर पता चल गई है उसके अलावा कहता है कि यहाँ पर यह painting कैसे की जाती थी patas पर ठीक है patas पर ठीक है और इसलिए इसको patua art कहते है या फिर scroll पर scroll मतलब कोई लंबा कपड़ा ठीक है अब अगर यहाँ पर बात करें कहता है कि भई जो कि देखने में भी हमें चीज यहाँ पर देखने को मिलती है scroll पर painter या फिर इसको patua art कहते थे ठीक है और जाहर सी बात है यहाँ पर कहता है कि भई यह stories सुनाते थे और बदले में खाना और पैसा मिलता था अब एक चीज यहाँ पर आपको बता चलेगी story अगर सुनाई जा रही है तो यहाँ पर एक लंबा कपड़े की ज़रत पड़ेगी उस लंबे कपड़े पर आप अलग-लग scene depict कर सकते हैं तो जो भी ऐसी paintings होंगी जो कि लंबे कपड़े पर की जाती है आप देखेंगे जादतर वो किसे खास परकार के story को सुनाने के लिए इस्तमाल हो रही है और भारत में पुराने जमाने में ऐसे paintings बनती थी जो कि लंबे कपड़े पर की जाती थी जिस पर stories दर्शाए जाती थी ऐसी paintings को कहा जाता है scroll paintings scroll paintings ठीक है? ऐसी paintings को ये paintings आपको कैसी देखने को मिलेगी जादा तर आपको traditionally religious theme पर आधारित painting देखने को मिलेगी लेकिन अब बताया जाता है कि paper पर भी sheets पर भी in paintings को किया जाता है ठीक है? चलिए उसके अलावा अगर बात करें ये आपको West Bengal के regions में मिदनापुर district में और फिर बाद में आपको 24 पर आगना region में famous होती नजर आती है तो पटवा आर्ट जो है वो आपको यहाँ पर ये कागस पर बनी हुई painting है लेकिन traditionally बताया जाता है ये भी scroll paintings हुआ करती थी मंगल का वे कहानी सुनाने के लिए इस्तमाल होती थी ठीक है तो ये एक unique feature है इस painting का याद रखेंगे कि भले ही आपको इस तरह से दिख रही है लेकिन एक scroll painting हुआ करती थी उसके अलावा कहता है काली घाट painting जो की 19th century यानि 1800 में develop होती है और ये कैसे develop होती है दरसल कोलकाता के अंदर जो रूरल migrant आते हैं काम करने ठीक है जो काली घाट temple के आसपास अपने आपको settle करते हैं ठीक है बाद में कलकत्ता बन गई जगा यहाँ पर जो migrant workers काम करने आते हैं यह यहाँ पर paintings बनाते जो है यह काली घाट painting यहाँ पर की गई और यहाँ पर कहता है कि water colors का इस्तमाल हुआ था paper पर यह painting बनाई जाती थी और brushes का इस्तमाल होता था इन paintings में किसका brushes का इस्तमाल गाए के बच्चडे के बच्चों का और उसके अलावा squirrel यानि की जो गिलहरी होती है गिलहरी के बालों से यहाँ पर brush जो है उसको बनाया जाता था और यहाँ पर कहता है कि religious themes आपको देखने को मिलेंगी ठीक है उसके अलावा over the time यहाँ पर social चीजें भी दिखाए जाने लगी इस painting के अंदर जाहिर सी बात है migrant लोग जो आ रहे हैं अपना struggle चीजों को भी painting के थुरूर दर्शाएंगे तो यहाँ पर काली घाट paintings जो है यह migrant workers के द्वारा बनाएगी painting है Kolkata में develop होती है इसके important features को याद रखेंगे ठीक है और कहता है कि यह पहली अपने आप में इस तरह की paintings है जो की migrant workers और बाकी जो लोग हैं उनके sentiments को दर्शाने वाली painting आपको शोशल लेवल की चीज़ों को दर्शाने वाली painting देखने को मिलती है काली घाट painting का आपको एक photo यहाँ पर देखने को मिलती है यह value gun पेंटिंग ठीक है चली उसके अलावा है पैतकर painting पैतकर पैतकर painting आपको tribal painting यानि कि tribal लोगों के दौरा जारकंट में की जाने वाली painting मिलेगी और ये भी एक परकार की scroll painting है ठीक है ये भी एक परकार की scroll painting है यानि कि इससे भी stories वगएरा दरशाने के लिए इस्तमाल हुआ किया जाता होगा ठीक है चलिए और ये जो painting है कहता है कि old form of painting जिसका culture association दिखेगा मा मंसा से one of the most popular goddesses in the tribal household याद रखेंगे paper में आपसे पूछे लेगा कि इनमें से कौन सी painting है जो की goddess मा मंसा से associated है कौन सी painting है जो की मा मंसा से associated है तो वो है पैतकर painting और ये एक tribal लोगों के द्वारा की जाने वाली painting आपको देखने को मिलेगी अलग से goddess का नाम mentioned है तो यहाँ पर आप भी अलग से इसको याद रखने की कोशिश करेंगे ठीक है अलग से नाम mentioned है तो अलग से याद रखने की पूरी कोशिश करेंगे और एक और important चीज इस painting की जो आपको theme मिलेगी वो भी बड़ी unique है वो क्या है कि life after death की मरने के बाद का कैसा जीवन होगा उस पर आधारित की painting है तो बड़ी unique theme है बाकी paintings में आपको देखने को क्या मिलेगा जाद अतर religious theme लेकिन यहाँ पर एक tribal painting है जो life after death के उपर आधारित यहाँ पर paintings आपको देखने को मिलती है तो उसका नाम क्या है पैतकर painting जारकंड में होती है मा मंसा गौड़ेस जो है उनको उनको पर आधारित है और यहाँ पर life after death को दरशाने वाली paintings है इसके अलावा छटी painting है कलमकारी paintings ठीक है कलमकारी जो painting है इसका नाम जो develop होता है कलम से develop होता है इसका मतलब pen ठीक है और इसमें कौन सा pen इस्तमाल होता था bamboo, bass से बना हुआ sharp pointed pen इस्तमाल होता था vegetable colors यहाँ पर इस्तमाल होते थे और इसमें cotton के कपड़े पर की जाने वाली painting होती थी कलमकारी painting ठीक है चलिए और यह आपको आंधरा परदेश में देखने को मिलेगी ठीक है आंधरा परदेश में basically मचली पटनम से develop होती है और यहाँ पर free hand से चीजों को draw किया जाता था और जादा तर इसके theme भी आपको religious देखने को मिलेगी ठीक है अगर यहाँ पर आप देखें यह है कलमकारी painting ठीक है जो कि आंधरा परदेश में develop होती हुई आपको नजर आती है इसके अलावा आपको एक और painting देखने को मिलेगी वो है वरली painting और वरली painting के बारे में बताया जाता है कि इसका जो tradition है बहुत हजारों साल पुराना है पच्चिस सो से तीन हजार बीसी के आसपास से यह painting आपको develop होती हुई नजर आएंगी और लगभग आप कहसे हैं चार साड़े चार हजार साल पुरानी चीज़े आपको यहाँ पर देखने को मिलती है और यह जो यहाँ पर अगर बात करें महराश्टर के indigenous people जो है लोग जो है उनके द्वारा ये painting बनाए जाती है महराश्टर और गुजरात के रीजन के आसपास इनको वरली कहा जाता है लोगों को इनको वरली कहा जाता है जो कि indigenous लोग है गुजरात और महराश्टर के रीजन में और यहाँ पर painting मनाए जाती है और कहता है कि ये जो paintings है ये भीम बेटका में मिलने वाली जो दिवारों पर की गई painting है देखिए मुरल लिखा है मुरल मतलब दिवार पर की जाने वाली painting अब वो simple है या sophisticated है वो बात अलग है अगर गुपता जमानी की painting को बात करें तो वो sophisticated है भीम बेटका में prehistoric painting जो है वो simple painting है तो moral painting जो आपको भीम बेटका की गुफाओं में मिलती है भीम बेटका की गुफाओं में moral painting का मतलब है दिवार पर मिलने वाली painting तो उसमें आपको कैसे आकरतियां दिखती है इंसानों को ऐसे दर्शाया गया है ठीक है जानवरों को ऐसे तो इस प्रकार की आकरतियां मिलती है वरली painting में भी आपको इसी तरह की चीज़े देखने को मिलती है अगर आप देखेंगे यह है वरली painting और आपने कई बार टी शेक्स वगएरा पर भी अलग अलग जगाहों पर भी ऐसे patterns देखेंगे तो आप देख सकते हैं simple आकरतियों से चीज़ों को दर्शाया गया है ठीक है तो यहाँ पर यह आपको देखने को मिलती है भीम बेटका की गुफाओं से close resemblance आपको यहाँ पर देखने को मिलती है उसके अलावा यहाँ पर अगर बात करें कहता है यह ritualistic paintings है जिसके अंदर आपको एक central कोई आकरती मिलेगी ठीक है जिसको chalk हम कहते है ठीक है आप यहाँ पर देखिए central आकरती है जैसे कोई रंगोली टाइप से होती है उस तरह से आपको यहाँ दिखेगी बीच में central आकरती है रंगोली जैसी chalk इसको कहा जाता है ठीक है चौक इसको कहा जाता है और इसके बाद फिर यहाँ पर आपको अलग-अलग scene जो है उसको दर्शाय जाते है fishing hunting इस तरह से देखने को मिलेगी ठीक है उसके अलावा यहाँ पर goddesses जो है उनको दर्शाय जाता है ठीक है और यह जो paintings है यह traditionally दिवारों पर की जाती थी लेकिन अब आपको देखने को मिलेगा अलग-अलग जगाहों पर भी इस painting को किया जाता है ठीक है तो यहाँ पर जो यह paintings है यह आपको basic graphics के दवारा triangle, circle और square के दवारा जपेट की जाती थी और दिवारों पर की जाने वाली painting आपको देखने को मिलेगी यहाँ पर मिटी का base बनाये जाता था गाय के गोबर से यहाँ पर base बनाये जाता था और okre color यहाँ पर basically इस्तमाल होता है और okre color जैसे हमने भीमबेटका की गुफाओं में देखा था जो कि iron और उससे बनने वाले oxide से बनने वाला color है वो आपको basically दिखागा तो white और okre color दो painting दो colors इस painting में वरली painting के अंदर इस्तमाल होते है ठीक है white pigment इस्तमाल होगा, okre color का background यहाँ पर होगा, जो की मिट्टी और गाय के गोबर से यहाँ पर बनता है, ठीक है, चलिए ठीक है, तो वरली painting जो है white pigment से बनती है, background okre color का होता है, तो आप यहाँ पर इसको देख सकते है और shape और इन सब चीजों से ही पता चलता है, यह बहुत basic तरीके से होने वाली painting है इसलिए बहुत पुराने जमाने से हो रही होगी, ठीक है, तो वरली painting एक important painting है, और यह paintings जो है, यह क्या करती है यह paintings, जो tribal art वगेरा है इनको भी promote करती है, जैसे आपने देखा होगा, कि आज कल कई बार t-shirts पर ऐसे patterns आपको देखने को मिलते है suits पर, ठीक है, लड़कियों के suit के उपर, bags के उपर देखने को मिलेंगे, यह सब क्या है यह सब है, कि किस तरह से आप tribal art को promote कर सकते हैं किस तरह से आप भारत के जो traditional art है, उसको आज के जमाने में promote कर सकते हैं, उसको market कर सकते हैं, और ऐसे में जो इन arts से जुड़े हुए जो लोग है उनको यहाँ पर कुछ तरह का फायदा पहुँचे तो इस तरह की चीज़े आपको देखने को मिलती है, कि इस तरह की जो painting से आप example दे सकते हैं, कि जैसे ट्राइबल आर्ट को promote करने की जब बात होगी तो आप बता सकते हैं कि वर्ली paintings जो है, वो आपको टी-शेट पर, bags पर नज़र आती है, example के तौर पर इसको बता सकते हैं उसके अलावा paintings है, ठंग का painting ठंग का painting जो है, या आपको ठंग का painting, यह है ठंग का painting दूसरी तरफ एक शब्द है ठंग का painting, यह बताएंगी यह चीज़ क्या है ठीक है, अगर नहीं पता तो इसको सर्च करेंगे और comment box में बताएंगे, चलीए तो सिक्क्यम, हिमाचल और लद्दाक के रीजन में, यानि की नौर्थ इसके जो पहाड़ी रीजन है, जहाँ पर आपको बुद्धिसम देखने को मिलेगा, वहाँ पर यह painting आपको देखने को मिलेगी, ठंग का painting और traditionally, बुद्धिस्ट जो साधू होते थे, बुद्धिस्ट मंग, उनके द्वारा ही ये की जाती थी, और cotton के canvas पर ये paintings जो है, ये की जाती है, ठीक है ये paintings cotton के canvas पर की जाती है उसके अलावा यहाँ पर अगर बात करें, एक बार photo आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे आप देख सकते हैं, ठंग का painting है और ये बुद्धिस्ट theme फिर से आपको दिखती है, और फिर से अगर बात करें कौन से बुद्धिस्ट theme है, तो यहाँ पर फिर से वज्रियान बुद्धिस्ट theme पर आधारीच painting मिलती है, क्यों क्योंकि जो eastern part है भारत का, और वहाँ से जो बुद्धिस्म पहाड़ों में गया, वो था कौन सा वज्रियान बुद्धिस्म ठीक है, उसके अलावा यहाँ पर बात करें, हर color किसी ना किसी प्रकार के emotion को दर्शाता है, जैसे कि यहाँ पर red color जो है, passion, intensity की passion की intensity को दर्शाने वाला color यहाँ पर देखने को मिलता है, उसके अलावा silk के brocade में जो painting है, उसको यहाँ पर frame किया जाता है, जब painting एक बार तियार हो जाती है, तो silk के brocade में यहाँ पर तियार किया जाता है, उसके अलावा यहाँ पर कहता है कि भाई ठीक है? उसके बाद अगर यहाँ पर बात करें, इन पेंटिंग्स को आप तीन तरीके से डिवाइट कर सकते हैं कि किस तरह की चीज़ों को यह दर्शाता है पहली चीज़ कि भई यहाँ पर गौतम बुद्ध की लाइफ और उनके बर्थ से जुड़ी ही उनके enlightenment से जुड़ी हुई चीज़ों को यहाँ पर दर्शाता है second जो है वो थोड़ी abstract तरह की theme को दर्शाता है जैसे कि Buddhist beliefs जो है उन चीज़ों को दर्शाता है wheel of life को दर्शाता है और जो third painting है वो यहाँ पर आपको दर्शाती है duties और उनकी meditation को यहाँ पर दर्शाने वाली painting आपको देखने को मिलती है तो कुल मिला कि यहाँ पर Buddhist paintings है ठंग का paintings ठीक है और ठांगता क्या है वो बताएंगे बिलकुल ठांगता जो है martial art है ठीक है मंजुशा painting बहगलपूर और बिहार के रीजन में आपको देखने को मिलेगी इसको अंगी का art भी कहते है ठीक है तो कुछ अलग unique feature आपको देखने को मिलता है पहली बात location पता चलगी दूसरा इसको अंगी का art भी कहा जाता है ठीक है तो मगद के side में आपको अंग प्रदेश देखने को मिलता है अंग महाजनपद important feature याद रखेंगे इस painting का यहाँ पर साप की आकरतियां बनती हुई नजर आएंगी इस painting के अंदर और ये painting दरसल जूट के जो boxes डब्बे बने होते थे ठीक है उनके ऊपर की जाती थी उनको सुंदर बनाने के लिए ये painting की जाती थी तो आप देख सकते हैं साप के आकरति paintings में मिलती है किसमें मंजूशा painting में और मंजूशा का मतलब क्या होता है भई मंजूशा का मतलब ही box होता है दब्बा तो डब्बों को अच्छा बनाने के लिए जूट के डब्बों को सुंदर बनाने के लिए ये painting उस पर की जाती थी आप यहाँ पर देख सकते हैं ठीक है तो मंजूशा painting जो है अंगिका आर्ट भीस को कहते हैं साप की आकरतियां दिखती है और जूट के डब्बों पर ये paintings की जाती थी इसके अलावा एक और important painting है third painting जो की एक scroll painting वह करती थी राजस्थान में आपको ये painting देखने को मिलेगी scroll painting है तो समझ गए किसी ना किसी story को दर्शाने के लिए ये painting की जाएगी और ये जो painting थी religious nature की आपको देखने को मिलेगी local जो भगवान थे यहां के पाबुजी और देव नारायन इन पर आधारित ये painting आपको देखने को मिलेगी scroll का मतलब long piece of कपड़े के एक लंबे कपड़े पर की जाने वाली ये painting आपको देखने को मिलेगी और इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा कि यहां पर जो यात्रा है निकल रही है processions निकल रहे है जुलूस जल से निकलते हैं उसको इन painting में दर्शाय जाता था कैसे जुलूस ये यात्रा है निकल रही है फड़ painting आपको राजस्थान में देखने को मिलती है याद रखेंगे ठीक है राजस्थान की ये फड़ painting इसके अलावा चेरियाल स्क्रॉल पेंटिंग नाम से ही पता चल गया कुछ जो painting स्क्रॉल पेंटिंग है अगर आपको ये याद रखना है ये स्क्रॉल है या नहीं तो सबसे बेटर जो तरीका है याद रखने का वो है उसके नाम में ही स्क्रॉल लगा की याद कर लीजिए अगर आप इसको चेरियाल पेंटिंग याद रखते उससे बेटर है चेरियाल स्क्रॉल पेंटिंग ऐसे याद रखिए कहा जाता है ठीक है और अगर यहां पर बात करें तो कहता है कि यहां पर आपको जो स्टोरीज मिलेंगी इन पेंटिंगे क्योंकि स्क्रॉल पेंटिंग है किसी ना किसी स्टोरी को दर्शाईगी, तो ये जो story दर्शाई जाती थी ये बलाढ सुनाने वाली जो communities होती थी, उनके द्वारा इस्तमाल की जाती थी ये painting, बलाढ क्या होता है बलाढ होता है, जो heroic heroic stories होती है war heroes की war heroes की जो stories होती है, जैसे आपने सुना होगा आला उदल ठीक है, आला उदल जो है वो एक तरह से बलार है, जहाँ पर किसी शासकती, अगर बात करें, पृत्विरा चोहान से जुड़ी हूई कोई स्टोरी या कोई गीत आपने सुना होगा, जैसे आपने गेत जो सुने चलते हैं पृत्विरा चौहान से जुड़े हुए वो क्या है एक तरह से बलाड है ठीक है चलिए तो यहाँ पर अगर बात करें कहता है कि कॉमन थीम क्या है हिंदू एपिक्स और पुरानी स्टोरी आपको देखने को मिलेगी और चेरियाल स्क्रॉल पेंटिंग बलाड जो कमुनिटी थी जो स्टोरी सुनाती थी उनके दवारा इस्तमाल होती थी और music के साथ इसको दर्शाय जाता था चेरियाल स्क्रॉल पेंटिंग आप यहाँ पर देख सकते हैं आप देख सकते हैं लंबे एक कपडे पर किस तरह से horizontally यह ज़ादा फैली हुई है तो scroll painting आपको देखने को मिलती है उसके अलावा पिथोड़ा painting आपको tribal communities के दोरा गुजरात और मध्यपरदेश के region में देखने को मिलेगी और इसके अंदर यहाँ पर कहता है कि भाई यह घर की दिवारों पर की जाती थी painting ताकि peace and prosperity आए फैमिली occasions पर इसमें घोड़ों को दर्शाय जाता है बेसिक जो theme है इसमें घोड़ों को और घोड़े इस तरह से दर्शाय जाते है यह पिथोड़ा painting ठीक है पिथोड़ा या पिथोड़ा painting ठीक है सौरा tribe की द्वारा की जाती है और यह वरली painting से similar है ठीक है तो अब यह painting बहुत important हो जाती है क्योंकि वरली भी आपको देखने को मिलेगी गुजरात और महराश्टर की region में होती है और यह जो painting है ओड़ीशा के अंदर होती है तो दो अलग-अलग region में होने वाली painting है लेकिन similar paintings आपको लगवग देखने को मिलती है और यह भी एक wall painting है दिवारों पर की जाती है ritualistic खास तरह के rituals में की जाती है और यह जो painting है सौरा painting इसको Italian या फिर icons भी कहा जाता है और यह dedicated होती है इडितल को जो की एक main भगवान है God है किसके सौरा tribe के तो याद रखेंगे theme इस painting की क्या होती है theme जो होती है वो होती है कि इनके जो देवी देफता है खास तरह पर इडितल उनके उपर आधारिते painting मिलेगी सौरा tribe की ओडिशा के अंदर Italian और या IKIKAN इस painting को कहा जाता है और ये painting आप देख सकते हैं यहाँ पर ये थोड़ी और जादा complicated painting दिखेगी worldly painting से लेकिन जिस तरह के patterns worldly painting में इस्तमाल होते थे लगबग वैसे आपको देखने को मिलेंगे हाला कि उससे थोड़े और complicated जैसे हाथ ही आपको दिखेगा थोड़े complicated patterns दिखेंगे साथ में जो आपको colors इस्तमाल होते हुए दिखेंगे जैसे कि यहाँ पर अगर बोले ओकरे color background में मिलेगा और उसके पर white color का इस्तमाल करके painting को बनाया गया है ठीक है तो worldly painting जैसी थी Sora painting में लगबग वैसी मिलती है हालकि Sora painting जादा complicated और sophisticated आपको देखने को मिलती है ठीक है तो यहाँ पर वही आपको देखने को मिलेगा white color से बनाई जाती है red color के background पर painting को किया जाता है ठीक है और color जो है यह minerals और plant से लिए जाने वाले colors आपको देखने को मिलेंगे और stick like, gemectries, triangle इस तरह से आपको आकरतियां इस्तमाल होती भी नजर आएंगी ठीक है और कई बाद t-shirts पर भी आपको यह paintings नजर आती है वही बात यहाँ पर लिखी है जैसे worldly paintings आपको देखती है जितनी भी folk paintings है यह बहुत जादे important है total कितनी folk paintings है total 13 folk paintings हमने यहाँ पर पड़ी है यह 13 की 13 folk paintings पहली बात आप इसको कई बार देखी है और उसके अलावा इन paintings की location क्या है इनकी theme क्या है और इनके important features क्या है यह सब इस table के अंदर लिख दिये गए है इस table को खुद draw करेंगे maintain करेंगे बार-बार देखेंगे इससे क्या होगा आपकी एक बार आँखों के सामने comparative तरीके से जवाब पढ़ेंगे तो आपको चीजें याद रहेंगी ठीक है काली घाट painting, पैतकर painting, कलमकारी, वरली painting यह सब यहाँ पर आपको देखने को मिलती है ठीक है चलिए तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं यहाँ पर 50% discount इस समय चल रहा है सभी courses के उपर आप pause करके यहाँ पर देख सकते हैं एक बार ठीक है pause करके इन सभी paintings को table में से note कर सकते हैं और चीजों को यहाँ पर समझ सकते हैं तो हमारी पूरी paintings हो चुकी है सारी प्रकार की जो categories थी paintings की हम complete कर चुके हैं तो paintings हमारी पूरी तरी से खत्म हो चुकी है folk painting जो की बहुत important paintings है उसको भी हमने यहाँ पर कर लिया है तो दोस्तों 50% discount अभी सबी comprehensive batches पर चल रहा है और 6 महिने तक courses भी आपका extra चलेगा अगर आपको इसमें enroll करना है तो code लगाना होगा SMK live और यह जो courses है यह चाहे Hindi medium के हो English medium के हो या bilingual सब पर यह offer आपको देखने को मिलता है code आपको लगाना होगा SMK live यह bilingual course है उसके लावा लक्षे बैच आपको यहाँ पर देखने को मिलता है इसके लावा multiple multiple optional को आप यहाँ पर explore कर सकते है single subscription से उसको भी आप यहाँ पर देख सकते है और यहाँ पर code लगाना होगा SMK live ठीक है चलिए तो दोस्तों I hope वीडियो चिलेए और वीडियो अगर आपके काम किये तो वीडियो को लाइक करेंगे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे पढ़ते रहेंगे अपना खयाल रखेंगे जहिन दोस्तों